हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 06 का लास्ट 5 ईयर के Question paper को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो बहुत बेनिफिट होने वाला है बोर्ड वीडियो के थ्रू, क्योंकि ऑलमोस्ट आज से एक महीने बाद आपका Exam स्टार्ट है। आज सेकेंड नवंबर है और सेकेंड दिसंबर से जो आपका टेंटेटिव डेट शीट आया है उसके अकॉर्डिंग Exam स्टार्ट है। दोस्तों, इस वीडियो को अगर आप देखते हो तो ऑलमोस्ट आप ये कह सकते हो कि आपका जो syllabus है 90% ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा, क्योंकि हम इस वीडियो के थ्रू ऑलमोस्ट 100 क्वेश्चंस को कवर करेंगे। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन कौन-कौन से उसके बारे में हमें आइडिया मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनते हैं वो हमें समझ में आ जाएगा, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कि किसी भी क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपके Exam के अंदर में, ये भी आपको समझ में आएगा। कई बार क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल हमने किसी सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से पढ़ा, बहुत अच्छे से पॉइंट टू पॉइंट क्लियर है, पर क्वेश्चन जब Exam के अंदर में आता है तब हमें कंफ्यूजन होता है कि यार इसका आंसर कैसे लिखना था, इसका पूछ क्या रहा है, ठीक है, इसके अंदर में क्या डिफाइन करना था, और हम आंसर कुछ और लिख कर आते हैं, नंबर बाद में कट जाते हैं। तो हमें पैटर्न समझ में आना चाहिए क्वेश्चन का कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा रहा है, सिर्फ पढ़ने से काम नहीं चलता है। तो ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है, प्लस पॉइंट है इस वीडियो का और इस तरह के Question paper सॉल्व करने का। सबसे पहले हम थोड़ा सा बुक का इंट्रोडक्शन लेते हैं कि इस बुक के अंदर में हमें पढ़ना क्या है। तो mhi जो 06 आपका जो बुक है ये MA History सेकेंड ईयर का सब्जेक्ट है, जिसके अंदर में पढ़ना है भारत के विभिन्न युगों के दौरान में, अलग-अलग टाइम पीरियड के दौरान में सामाजिक संरचना का विकास किस प्रकार से हुआ। सामाजिक संरचना होता क्या है, एक व्यक्ति समाज के अंदर में रह रहा है, किस तरह से उस समाज के अंदर में परिवर्तन हुआ, उस व्यक्ति के जीवन में किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, किस प्रकार से संरचनाओं का विकास हुआ, जो सामाजिक संरचना था उसका विकास हुआ, उसके बारे में बात करता है। पहले इंसान जो था नॉर्मली नोकिया के छोटे फ़ोन यूज़ करता था, टेलीफोन यूज़ करता था, लैंडलाइन यूज़ करता था। आज के समय में एप्पल और पता नहीं क्या क्या चीज़ें हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, संरचनाओं का विकास हुआ ना, धीरे धीरे टाइम पीरियड के साथ में चेंजेस हुआ। पहले हड़प्पा सभ्यता के अंदर में, ठीक है, जो लेखाकारी के लिए अलग तरीके की चीज़ें यूज़ करते थे, आज मैं राइटिंग पैड का यूज़ कर रहा हूँ और लैपटॉप पे पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है, आप यूट्यूब पे पढ़ रहे हो, ठीक है। पहले हड़प्पा सभ्यता के किलाकार विधि के थ्रू लिखा जाता था, चाक मिट्टी के ऊपर में किलाकार मेथड से लिखा जाता था। तो ये क्या हुआ, संरचनाओं का विकास हुआ, जो सामाजिक संरचना थी, जो समाज के अंदर में चीज़ें थी, उसका क्या हुआ, विकसित हुआ, विकास हुआ, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे पूरे बुक के अंदर में, ठीक है। तो इसी के बेसिस पे सारे क्वेश्चंस भी होने वाले हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सारा कुछ समझ में आएगा। कहीं पे भी कुछ डाउट होता है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको ज़्यादा कुछ परेशान होने की जरूरत नहीं है। सीधा कमेंट बॉक्स में जाना है, कमेंट कीजिएगा, मैं WhatsApp ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली Join कर सकते हो। इवन दो सजेस्ट ये करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले, कोई भी social media platform पे जाए, वहाँ पे डायरेक्टली मुझसे बात करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। और आपके Exam तक जब तक आप पास नहीं हो जाते, 24/7 मैं अवेलेबल हूँ आपके लिए। चलिए हम अपना Question paper स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए। दोस्तों, सिंपल सा एक Question paper है आपका, इंटरफेस Question paper का ये है। थोड़ा सा हम Question paper का इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि क्या-क्या हमें Question paper के अंदर में ध्यान रखना है। Question paper mhi 06 यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। जून 2016 का Question paper से हम स्टार्ट कर रहे हैं। हर साल में दो Question paper आएंगे, जून सेशन का और दिसंबर सेशन का आपको देखने के लिए मिलेगा। आपके बुक का नाम यहाँ पर हो गया जो mhi 06 का है, भारत के में सामाजिक संरचनाओं का विभिन्न युगों से होता हुआ विकास।
जो क्वेश्चन को सॉल्व करने का टाइम है तीन घंटे का मिला है पूरे Question paper को सॉल्व करने के लिए, और नंबर सौ नंबर का यहाँ पे पेपर रहने वाला है। पूरे Question paper के अंदर में आपको पांच क्वेश्चन को सॉल्व करने हैं, दस क्वेश्चन आते हैं, दस में से पांच आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको ध्यान रखना है, आपको आंसर लिखते समय वर्ड्स का ध्यान रखना है कि आप 500 वर्ड से ज़्यादा में आंसर ना दें, ऑलमोस्ट 500 वर्ड के करीब में जाएं, 480, 460, उसके ऊपर 500, 500 से ज़्यादा ना बढ़ें, इसका ध्यान रखना। कई बार जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कमेंट करके पूछते हैं सर हम कितने पेज में आंसर लिखें, तो यहाँ पे पेज मैटर नहीं करता, यहाँ पे वर्ड मैटर करता है। 500 वर्ड के अंदर में ही आपको आंसर अपना कंप्लीट करना है। साथ साथ में दोस्तों ये जो पूरा Question paper होता है वो दो सेगमेंट में बटा हुआ होता है, ठीक है, पार्ट वन और पार्ट टू। जैसे यहाँ पे भाग क और भाग ख ऐसा करके ऐसा लिखा रहता है, ठीक है। तो पार्ट वन और पार्ट टू। तो अगर आप पार्ट वन में से दो क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो आपको पार्ट टू में से तीन क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे। पार्ट वन में से अगर तीन क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो पार्ट टू में से आपको दो क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे। कुल मिलाकर आपको पांच क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तभी नंबर मिलेंगे, ठीक है। समझ में आता है? चलिए हम अपना Question paper स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। अगर कहीं कोई डाउट हो बेझिझक कमेंट बॉक्स में जाइए, मैं हमेशा आपके लिए अवेलेबल हूँ और आपका आंसर वहाँ पे मैं आपको दे दूंगा, या आप मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है हड़प्पाई समाज का जो हमारा हड़प्पाई सामाजिक संरचना क्या थी, हड़प्पा की सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी, ठीक है। उत्तर हड़प्पाई समाज क्यों जनजातीय व्यवस्था की तरफ वापस लौटा। यहाँ पे दो क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन तो ये कि हड़प्पा की सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी और हड़प्पा का जो सामाजिक संरचना थी, जनजातीय व्यवस्था था, वो क्यों वापस लौटा, ठीक है। सामाजिक जो समाज था वो जनजातीय व्यवस्था की तरफ क्यों लौटा, इसके बारे में पूछता है, ठीक है। दो क्वेश्चन। देखो अब हम सामाजिक संरचनाओं के बारे बारे में अगर हम बात करें तो सामाजिक संरचना क्या होता है, तो मतलब समाज के अंदर में जो संरचना है, समाज की संरचना, मतलब मेरा घर किस प्रकार का है, तुम्हारा घर किस प्रकार का है, ठीक है, मैं किस बर्तन में खाता हूँ, आप किस बर्तन में खाते हो, मैं क्या पहनता हूँ, आप क्या पहनते हो, मैं किस पे चलता हूँ, आप किस पे चलते हो, मतलब मेरे पास कौन सी गाड़ी है, ठीक है, मैं मेरा किस प्रकार का बिस्तर है, मतलब मेरा पूरा जीवन व्यापन का तरीका क्या है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सिंपल सी बात। अब देखो हड़प्पा सभ्यता के बारे में हम जब बात करते हैं तो हमें सबसे पहले आता है नगर व्यवस्था, हड़प्पा का याद आता है। नगर व्यवस्था किस प्रकार का था, तो हड़प्पा का नगर व्यवस्था दो भागों में विभाजित था। पहला भाग का नाम था दुर्ग, ठीक है। दुर्ग मतलब क्या होता था, दुर्ग मतलब होता है किला, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता का पहला भाग था दुर्ग, जो ऊंचाई पे स्थित था, ठीक है। और दूसरा जो भाग था उसका नाम था निचला शहर, ठीक है, निचला, दुर्ग शहर और निचला शहर। जो दुर्ग शहर था ये माना जाता था कि जो विकसित लोग थे, विकसित लोग कह लो या फिर उच्च वर्ग कह लो या फिर अधिकारी वर्ग कह लो, उनके लिए ये दुर्ग शहर बना हुआ था, ऊंचाई पे विकसित था, छोटा साइज में छोटा था। पर निचला शहर था उसका फैलाव बड़ा था, विस्तृत था, क्षेत्र का आकार बड़ा था, पर वो नीचे में था। दुर्ग शहर की जो इमारतें थी वो बड़ी बड़ी इमारतों के तौर पे देखी गई, जगह ज़्यादा कवर किया उन्होंने, ठीक है, भले ही चार मकान थे पर जगह ज़्यादा कवर किया। निचला शहर में, ठीक है, वो छोटी छोटी इमारतें बनी हुई थी, तो ये माना गया कि ये शायद ना निम्न वर्ग के लिए बनाया गया होगा, ठीक है। तो ये क्या सामाजिक संरचना है, समाज की संरचना किस प्रकार की थी इसके बारे में मैंने आपको बता दिया।
ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आकार में अब देखो मैंने आपको बताया नगर में विभिन्नता थी, किस प्रकार से, दुर्ग शहर हो गया, निचला शहर हो गया, दो अलग अलग पार्टों में बटा हुआ है। ठीक है, आकार में विभिन्नता मतलब दुर्ग शहर क्या था, छोटा था, निचला शहर बड़ा था, तो आकार में भी विभिन्नता यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। ठीक है, यहाँ पे जो समाज में व्यवसाय था ना उसमें भी विभेद देखने के लिए मिलता है। अब देखो दुर्ग शहर के अंदर में रहने वाले लोगों को ये माना जाता है, अंदाजा लगाया जाता है कि वो प्रशासनिक व्यवस्था में हिस्सेदारी रहती होगी, जबकि निचले व्यवस्था के अंदर में दास प्रथा, दासवास के लिए काम करने के लिए, ठीक है, आधिकारिक तौर पर काम करने के लिए अपॉइंट किया जाता होगा निचले समाज में रहने वाले लोगों को। ठीक है, तो यहाँ पे क्या था कि जो उनकी समाज में व्यवसायगत था उसमें भी विभिन्नता यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। सामग्री का उपयोग, जो भी सामग्री उपयोग की जाती थी, ठीक है, हस्तनिर्मित वस्तुओं का उपयोग किया जाता था, उसके अंदर में विभिन्नताएं मिलती थी। दुर्ग शहर के अंदर में जो हमें साक्ष्य मिले हैं, जैसे मान लो निचला शहर के अंदर में मिट्टी के बर्तनों का उपयोग मिला है, तो दुर्ग शहर में कांच के या फिर किसी और तरह के बर्तनों का उपयोग देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे कांच मैंने फॉर एग्जांपल बोला है, ये आप सीरियस होकर मत चले जाइएगा, हड़प्पा में तो कांच था ही नहीं सर, आप कांच कैसे बोल रहे हो। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। ठीक है, समझ में आता है। साथ साथ में हम बात करें, जैसे आप देखो दुर्ग शहर के अंदर में देखा जाता है पक्की मिट्टियों का उपयोग किया गया, जबकि निचले शहर के अंदर में पक, जैसे निचले शहर के अंदर में पक्की मिट्टियों का उपयोग किया गया और वहाँ पे कांस कांसे के बर्तनों का उपयोग किया जा रहा था, पक्की मिट्टी के बर्तन का। निचले शहर में हम मिट्टी के बर्तन उपयोग हो रहे थे, वहाँ पे कांसे का बर्तन उपयोग हो रहे थे। ठीक है, मिट्टी की चूड़ियाँ निचले शहर में बनाई जा रही थी, तो वहाँ पे चूड़ियाँ अलग तरह के जो होते थे फारस वारस के, उनकी चूड़ियाँ बनाई जाती थी। पत्थर और हड्डियों का उपयोग निचले शहर में किया जाता था, जबकि वहाँ पे शंख का, सीपी का, ठीक है, फाइनस धातु का उपयोग किया जाता था। शवधान, जो वहाँ पे जो शवधान होते थे, जहाँ पे शवों को दफनाया जाता था, ठीक है, उसके अंदर में भी डिफरेंसेस मिलती है। ठीक है, उसमें क्या डिफरेंसेस मिलती है, शवधानों के अंदर में क्या डिफरेंसेस देखने के लिए मिलती है। जैसे मान लो निचला शहर के अंदर में जो शवधान मिला उसके अंदर में जानवर की हड्डियां मिली हुई है, मिट्टी के बर्तन रखे हुए हैं, मतलब वो रखी जाती थी निशानी के तौर पे, तो वो रखा हुआ है। पर जब वहाँ पे दुर्ग शहर के अंदर में जो शवाधान मिला उसके अंदर में कीमती जवाहरात रखी हुई है, ठीक है, मन के रखे हुए हैं, मोती मूंगे रखे हुए हैं, तो वो पता चलता है कि यहाँ पे क्या है, सामाजिक संरचना में विभेद देखने के लिए मिलता है। ठीक है, समझ में आता है। तो ये हो गया सामाजिक संरचना, हड़प्पा सभ्यता की सामाजिक संरचना, जो आप अच्छे से एक्सप्लेन करके लिख सकते हो। ठीक है, किस किस तरीके से पता चलता है, तो भैया देखो ये सारी चीज़ें मैंने बताई है, थोड़ा सा आपको और बुक की मदद से पढ़ना है जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। और I hope so मेरा जो लैंग्वेज होगा, पढ़ाने का तरीका होगा, आपको समझ में आएगा। अगर किसी को समझ में ना आए तो कमेंट करके पूछ सकता है डायरेक्टली, ठीक है। अदरवाइज व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन करें, मुझसे कॉल करके डायरेक्टली पूछ ले, मैं डाउट क्लियर कर दूंगा बेझिझक। बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं, उनका डाउट मैं रोज़ क्लियर करता हूँ, आपका भी क्लियर कर दूंगा वहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक ही क्वेश्चन में दूसरा क्वेश्चन भी है कि हड़प्पा समाज जनजाति व्यवस्था की तरफ क्यों लौटा। अब जनजाति व्यवस्था क्या होती है, मतलब देखो जो जनजाति, छोटी छोटी जो जातियों में व्यवस्था होती है ना, जो जंगल वंगल में रहते हैं, आदिवासी की तरह से मान लो फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, उस तरफ वापस क्यों लौटा, मतलब एक तरफ तो विकसित होना, वापस उस तरफ क्यों लौटना। अब देखो हड़प्पा सभ्यता का जो साक्ष्य है, जो प्रमाण है, जो प्रूफ प्रूफ है, वो प्रमाणिक तौर पे सही नहीं माने जाते। रीजन क्या है, देखो कोई लिखित स्रोत नहीं मिलता हड़प्पा का, ठीक है, जिसके कारण से हम ये कहते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के जो साक्ष्य हैं पूरा तात्विक आधार पर है, सा, साहित्यिक आधार पर कोई प्रमाण नहीं है, तो हम हमने अंदाजा लगाते हैं कि ऐसा रहा होगा।
जब हम जनजातीय व्यवस्था के बारे में बात करते हैं हड़प्पा समाज की, तो हम कहते हैं यहाँ पे क्या सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था हमें देखने के लिए मिलती है। सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था क्या होता है? सगोत्रीय नातेदारी मतलब किस तरह से लोग अपना रिश्तेदार जोड़ते थे, किस तरह से सगे संबंध बनाते थे, सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था। ठीक है, सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था। सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था मतलब क्या, किस तरह से रिलेशन थे आपस में समाज के अंदर में लोगों का, उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो देखो नॉर्मली रिलेशन बनाने के तीन तरीके को उपयोग किया जाता था, तीन से चार तरीकों का। पहला आता है उपहार देकर। ठीक है, उपहार देकर कहने का मतलब क्या, अगर मान लो मैं किसी बंदे से इंप्रेस हूँ कि बंदा ग्रेट है, ये काम कर सकता है, मेरा बहुत यूजफुल बंदा है, तो हमने क्या किया, उसको गिफ्ट दे दिया, भैया एक अच्छा सा गिफ्ट पैक कराया, गिफ्ट उसके घर पे पार्सल करवा दिया। ठीक है, वो बंदे ने मेरी मदद करी, आगे चल के मदद करेगा। ठीक है, तो उपहार देकर सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था बनाई जाती थी। अंग्रेज भी भारत में आए, ठीक है, तो आने के बाद उन्होंने देखा राजा सब तो यहाँ पे बहुत लाल लालची हैं। ठीक है, तो उनको क्या किया, गिफ्ट दिया। ठीक है, गिफ्ट दिया राजा को, अच्छी अच्छी चीज़ें बाहर से विदेशी चीज़ें ला के दिया, राजा सब इंप्रेस हो गए। अंग्रेजों से पूछा क्या चाहिए, तो अंग्रेजों ने बोला बस मुझे कुछ नहीं चाहिए, थोड़ा सा ज़मीन दे दो, अपना खेती बाड़ी करेंगे, ठीक है, अपना व्यापार करेंगे। बाद में राजा को ही अपने यहाँ गुलाम बना लिया, ठीक है, और हम भी गुलाम बने रह गए। तो यहाँ पे उपहार के थ्रू सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था अपनाई गई, ठीक है, जिसके थ्रू जनजातीय व्यवस्था वापस लौटी। ठीक है, दूसरा आता है यहाँ पर वैवाहिक संबंध। शादी के जरिए भाई, वैवाहिक संबंध के जरिए सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था स्थापित की गई। वैवाहिक संबंध के जरिए कैसे, मैं लड़का हूँ या मेरे परिवार में लड़का है, अब अगर मेरी किसी से लड़ाई होती है तो हम टोटल चार जने ही हैं, मैं, मम्मी पापा, ठीक है, मतलब मैं, मम्मी पापा, मेरा भाई, ठीक है, तो हम चार जने हैं, पांच जने हैं, तो हम पांच ही जने गए लड़ने के लिए, भैया पीट पाट के आ गए, ठीक है, उल्टा हमने मार खा लिया। अब हमने क्या किया, हमने सोचा अब करना क्या है भाई, करना क्या है, तो हमने क्या किया, शादी का प्रस्ताव रखा किसी से। शादी का प्रस्ताव रखा तो हमारी फैमिली कितने लोगों की थी, पांच लोगों की। शादी करके लाए एक लड़की को, हो गए छः लोग। उसके बाद लड़की के घर में भी पांच लोग थे, लड़की तो इधर आ गई, चार लोग तो उधर अभी भी बचे हुए, तो मतलब क्या छः चार दस लोग हो गए हमारा, मतलब टोटल। वो भी तो साथ देंगे ना, अगर लड़ाई हो रहा है तो वो भी तो आएंगे ना, पर आज के समय में नहीं आते, और तो बोलेंगे मर जा बेटे तू भी मर, वो लड़की को छोड़ तू भी मर, लड़की को मेरा यहाँ पे छोड़ दे और तू भी मर, फॉर एग्जाम्पल। तो यहाँ पे शादी के थ्रू क्या हुआ, संगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था स्थापित की गई, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे हम बताते हैं। दूसरा यहाँ पे आ जाता है, यहाँ पे दूसरा तो हो गया साथी की व्यवस्था के तौर पे। तीसरा यहाँ पे हम देखते हैं संरक्षक के तौर पर। अगर कोई व्यक्ति पावरफुल है, ठीक है, तो उसके पास हम गए, भैया हमें रक्षा कर लो, हम आपके चरण में हैं, हम आपके इसमें हैं, ऐसे करके हमने बोल दिया, तो उस बंदे ने सोचा कि बंदा तो बड़ा यूजफुल है, कभी जरूरत पड़ेगा तो हम इसको यूज़ कर लेंगे, ठीक है। सेम चीज़ उस बंदे ने भी सोचा कि अगर मैं इसके साथ में रहूँगा तो मुझे भाई सुरक्षा मिलेगा, तो उसके थ्रू भी यहाँ पे सगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था स्थापित की गई, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे चौथा जो चीज़ होता है, चौथा चीज़ देखा जाता है ग्राहक संबंध का। ग्राहक संबंध क्या, आप व्यापार करते हो मेरे साथ में, ठीक है, तो व्यापार करते हो क्या तो एक जान पहचान होगी, एक चीज़ें बनेगी, नातेदारी व्यवस्था बनेगा, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हुआ, नाते बनेंगे, आपस में संबंध बनेगा, सामाजिक संबंध स्थापित होगा, तो उसके बारे में हम यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से दोनों क्वेश्चंस को आप अच्छे से डिफाइन कर सकते हो। आपकी बुक में और भी चीज़ें दे रखी हैं इसके अंदर में, जो मेनली चीज़ें वो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया आपको, आप इसको और अपने थोड़ा सा बुक से पढ़कर यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा कहता है बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म के उदय तथा विकास की चर्चा कीजिए। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बौद्ध धर्म के बारे में और जैन धर्म के बारे में, ठीक है। और कई बार मैं इस टॉपिक को पढ़ा चुका हूं, अगर किसी बच्चे को अभी भी डाउट हो तो मैं कहूँगा पीछे की वीडियो देख लें थोड़ा सा, जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो। सबसे पहले दोस्तों मैं बौद्ध धर्म के बारे में बात करूँ तो जितना भी आपको पता है ना, आप अपने मन में सोच लो कि ये बौद्ध धर्म है, ठीक है, क्योंकि आगे कई सारे क्वेश्चंस बनने वाले हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। ये नहीं कि इसी क्वेश्चन में, आगे कई सारे क्वेश्चंस के अंदर में आपको बौद्ध धर्म देखेगा, दिखने के लिए मिलेगा। अब देखो हम रफली फटाफट स्टार्ट करते हैं बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म की जब हम बात करते हैं तो बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे गौतम बुद्ध को माना जाता है, ठीक है। उनका जन्म कब हुआ तो पाँच ईसा पूर्व में हुआ, ठीक है, ईसा पूर्व में पाँच ईसा पूर्व में उनका जन्म हुआ। स्थान क्या था तो कपिलवस्तु लुम्बिनी ग्राम नेपाल के अंदर में, आज के आज के हिसाब से, ठीक है, नेपाल के अंदर में पड़ता है कपिलवस्तु लुम्बिनी ग्राम, ठीक है। उनका बचपन का नाम क्या था तो सिद्धार्थ नाम था, उनको सिद्धार्थ के नाम से जाना जाता था बचपन के अंदर में, ठीक है, सिद्धार्थ। उसके साथ साथ में उनके पिता का नाम था शुद्धोधन, ठीक है। वो एक ना मतलब मान लो सरदार थे, जातक वंश के सरदार थे, शुद्धोधन करके उनका नाम था, ठीक है। उनके जो माता ना, माता थी, उनका माता का नाम था महामाया, ठीक है, उनकी माता का नाम था महामाया, जिनका जो मतलब सिद्धार्थ के जन्म के साथ ही उनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। जैसे ही गौतम बुद्ध जन्म लेते हैं उसके साथ ही उनकी मृत्यु हो जाती है। उनकी मौसी ही उनका लालन पालन करती है, जिनका मौसी का नाम होता है गौतमी, ठीक है, गौतमी। और गौतमी पुत्र के नाम से भी इन्हें जाना जाता है सिद्धार्थ को, जिनका बचपन को, जिनको जो आगे चल के गौतम बुद्ध बनते हैं। सिद्धार्थ की शादी होती है किससे तो उनकी बीवी का नाम होता है यशोधरा, यशोधरा जी से इनकी शादी होती है। और इनके बाद यशोधरा के बाद इनके दो, एक बच्चा भी होता है जिसका नाम होता है राहुल, ठीक है, यशोधरा, इनके बच्चे का नाम क्या होता है राहुल, ठीक है। उसके बाद इनका पुत्र हो गया राहुल। इनके गुरु जब ये थोड़ी एज हो जाती है इनकी, बाहर निकलते हैं तो इनके गुरु बनते हैं जिनका नाम होता है अलार और कलाम, ठीक है, दो नाम के गुरु होते हैं, अलार और कलाम इनके गुरु बनते हैं। बाद में जब इनकी मृत्यु होती है तो मृत्यु का जो इनका डेट होता है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व होता है इनका डेट मृत्यु का, ठीक है। साथ साथ में अगर हम देखें कि किस वर्ष में इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति करी, ठीक है, तो इन्होंने उनतीस वर्ष की एज में, ठीक है, उनतीस वर्ष की एज में अपना घर को त्याग कर दिया था, घर को छोड़ दिया था। और घर त्याग करने की जो विधि होती है, जो तरीका होता है, पूरा प्रोसेस होता है, उसको महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। महाभिनिष्क्रमण मतलब क्या, घर को त्यागना, ठीक है। आज के समय में अगर कोई व्यक्ति ज्ञान की प्राप्ति के लिए, ब्रह्मचार्य को पालन करने के लिए अगर वो अपने गृह को त्यागता है, घर को त्याग करता है, तो उसको हम क्या कहेंगे, महाभिनिष्क्रमण कहा जाएगा, ठीक है, अब देखो इनको ज्ञान की प्राप्ति उनतीस वर्ष की एज के बाद हुई, कई साल बाद इधर उधर भटके, उसके बाद उनको जाकर बोध गया में, जो बिहार के अंदर में है, वहाँ पर इनको बोधि वृक्ष के नीचे में ज्ञान की प्राप्ति हुई। ठीक है, जो एक तीर्थ स्थल के तौर पर बोधियों के लिए माना जाता है। ठीक है, समझ में आता है। इसके बाद इन्होंने कई सारी शिक्षाएं दी, ठीक है, और इनकी मृत्यु के पश्चात जो इनके गुरु, जो इनके शिष्य थे, उन्होंने इन शिक्षाओं का प्रचार प्रसार किया, ठीक है, और इस धर्म का पूरे भारत और भारत के बाहर में इसका प्रचार प्रसार किया, इसका विस्तार किया। इन्हों इनके जो शिक्षाएं हैं जो प्रमुख तौर पे जाने जाते हैं, अष्टांगिक मार्ग इन्होंने सजेस्ट किए, ठीक है, आठ मार्ग जो सभी को फॉलो करने चाहिए आगे अपने जीवन को सुदृढ़ बनाने के लिए बौद्ध धर्म के अंदर में मानने जाने चाहिए, उसके बारे में बात करते हैं। तो क्या थे आठ आठ मार्ग? तो सम्यक दृष्टि, सम्यक समाधि, सम्यक संकल्प, सम्यक क्रमांत, सम्यक वाणी, सम्यक स्मृति, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, ऐसा करके टोटल आठ जो मार्ग थे अष्टांगिक मार्ग कहलाए कि ये आठ मार्ग हैं, अगर इन पे चलोगे तो आपको सद्बुद्धि की प्राप्ति होगी, ज्ञान की प्राप्ति होगी, ये गौतम बुद्ध का मानना था। ठीक है, उसके साथ साथ में चार आर्य सत्य के बारे में बात किया गौतम बुद्ध ने कि चार आर्य सत्य हैं जो कभी भी झुटलाए नहीं जा सकते। तो वो सत्य क्या थे? आर्य सत्य कह लो या गौतम बुद्ध की मूल सिद्धांत कह लो, बौद्ध धर्म का मूल सिद्धांत के तौर पे देख लो या आर्य सत्य के तौर पे देख लो, जिनको कभी भी झुटलाया नहीं जा सकता। वो क्या कहता है आर्य सत्य? दुख, कि दुख है तो है, उसको कभी झुटला नहीं सकते कि आज खुशी है तुम चुप हो जाओ कल सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो वो दुख है तो है, ये, ये आर्य सत्य के तौर पे देखा गया, यूनिवर्सल ट्रुथ हम कह सकते हैं इसको। ठीक है, दुख समुदाय, ठीक है, दुख निरोध और दुख निरोध मार्ग, ये चार आर्य सत्य थे। कौन कौन से? दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख निरोध मार्ग करके चार आर्य सत्य गौतम बुद्ध द्वारा बताए गए। तो ये पूरा गौतम बुद्ध का मतलब जो बौद्ध धर्म का जो आपका किस तरह से उदय हुआ उसके बारे में मैंने आपको डिफाइन कर दिया, उनके क्या नियम थे वो मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे बौद्ध धर्म आपका खत्म हो जाता है। ठीक है, समझ में आता है। ये नॉर्मली मैंने रफली सिर्फ बौद्ध धर्म के बारे में बताया, इनकी शिक्षाएं किस प्रकार से वर्क करती हैं वो सब कुछ नहीं बताया मैंने, किस तरह से इनका विस्तार हुआ ये सब कुछ नहीं बताया, सिर्फ बौद्ध धर्म क्या है वो मैंने आपको थोड़ा सा रफली यहाँ पे आइडिया दिया है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों मैं अगर मैं जैन धर्म के बारे में बात करूँ कि जैन धर्म है क्या, जैन धर्म, जैन धर्म भी मतलब बौद्ध धर्म के साथ साथ में एक बहुत बड़े धर्म के तौर पे जाना जाता है भैया। ठीक है, जैन धर्म की जो शब्द की उत्पत्ति है वो जिन शब्द से मानी जाती है। जिन शब्द का अर्थ होता है विजेता, ठीक है, जीतने वाला विजेता कहा जाता है। जैन धर्म के जो संस्थापक थे वो ऋषभ देव जी को माना जाता है। ठीक है, ऋषभ देव जी को यहाँ पे जैन धर्म के संस्थापक के तौर पे देखा जाता है, ऋषभ देव जी। ठीक है, ऋषभ देव जी जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर के तौर पे भी देखे गए। तीर्थंकर क्या होता है? जिसने पूरे संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति कर ली, जिसको पूरा ज्ञान प्राप्त हो गया तो उसको तीर्थंकर कहा जाता है। ऋषभ देव जी ने की जैन धर्म की स्थापना करी, वो प्रथम तीर्थंकर भी थे। क्वेश्चन आ जाता है कई बार मल्टीपल क्वेश्चन में, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पे प्रथम तीर्थंकर कौन थे जैन धर्म के, तो ऋषभ देव जी। जैन धर्म की स्थापना किसने करी, तो ऋषभ देव जी ने। आखिर आखिरी तीर्थंकर, लास्ट जो तीर्थंकर थे वो कौन थे, तो स्वामी जो आगे हम पढ़ेंगे उनके बारे में हम बात करेंगे, अभी हम क्या करना, ठीक है।
नॉर्मली देखो दोस्तों, आखिरी तीर्थंकर कौन थे आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। ऐसे वीडियो के आप पाँच सात मिनट और पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा, बट आपको आखिरी तीर्थंकर कौन थे वो कमेंट करके बताना है, ठीक है। अब देखो टोटल जैन धर्म के अंदर में 24 तीर्थंकर आते हैं, ठीक है, 24 तीर्थंकर आते हैं, जिसमें प्रथम तीर्थंकर कौन हुए? ऋषभदेव जी, जिन्होंने जैन धर्म की स्थापना करी। उसके बाद आते हैं अजीतनाथ, ठीक है, ऐसा करके दो चार में नाम बता दूं तो आपको अजीतनाथ हो गए, ठीक है, संभवनाथ हो गए, अभिनाथ अभिनंदन हो गए, ठीक है, और तेईस और भी थे, पार्श्वनाथ हो गए, और चौबीसवें और आखिरी जो कहा जाता है महावीर स्वामी को माना जाता है चौबीसवें तीर्थंकर के तौर पे, जो महावीर स्वामी थे। जो अभी मैंने क्वेश्चन पूछा उसका आंसर महावीर स्वामी, ठीक है। तो जैन धर्म की जो केंद्र संगति थी, जहाँ पे जैन धर्म की स्थापना हुई, जो धर्म संगति लगाई गई चंपा नगरी के अंदर में, जैन धर्म की पहली संगति के तौर पे देखी गई थी, जहाँ पे धर्म संगति लगाई थी, धर्म का केंद्र के तौर पर चंपा नगरी को माना गया जैन धर्म का। पहली जो संगति लगाई गई थी वो पाटलिपुत्रा में लगाई गई थी। दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है पाटलिपुत्रा कहाँ पड़ता है, आज के समय में करंट लोकेशन पाटलिपुत्रा की क्या है, ठीक है। पाटलिपुत्रा के अंदर में पहली संगति लगाई गई थी जैन धर्म की। पांच महाव्रत बताए गए जैन धर्म के अंदर में, अगर आप उसको फॉलो करते हो तो पूरा आपको केवल्य ज्ञान की प्राप्ति होगा, मतलब आपको बहुत अच्छे से आप आगे बढ़ पाओगे, केवल्य ज्ञान की प्राप्ति होगा, ये माना जाता है जैन धर्म के अंदर में। पांच महाव्रत कौन कौन से हैं? तो सत्य मतलब हमेशा सच बोलना, अहिंसा कभी भी अहिंसा नहीं करना, असत्य ठीक है चोरी चकारी नहीं करना, अपरिग्रह मतलब घर का त्याग करना, और ब्रह्मचार्य ब्रह्मचार्य को पालन करना, ठीक है। तो ये पांच जो है महाव्रत बताए जाते हैं जैन धर्म के अंदर में। नॉर्मली तीन जो व्रत हैं स्टार्टिंग के, सत्य, अहिंसा और असत्य, ये सभी जैनी जो भी जो जैन धर्म से बिलोंग करते हैं उन सभी को फॉलो करना अनिवार्य होता है। वो कभी भी झूठ नहीं बोलते, कभी भी अहिंसा नहीं करते, कभी भी असत्य चोरी चकारी ये सब काम नहीं करते, गलत काम नहीं करते। अपरिग्रह घर का त्याग करना, ठीक है, और ब्रह्मचार्य का पालन करना, ये दो तो होता है कि जो जैन मुनि बनना चाहता है उनके लिए कंपलसरी हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीज़ें यहाँ पे जैन धर्म के अंदर में पांच महाव्रत के बारे में बात की जाती है। साथ साथ में जो दूसरी संगति जैन धर्म की जो दूसरी संगति लगाई गई बल्लभी में लगाई गई थी दूसरी संगति। जैन धर्म के अंदर में ईश्वर को अमान्य माना जाता है, ठीक है, ईश्वर को नराकार के तौर पे देखा जाता है, ईश्वर की कोई वैल्यू नहीं है, अमान्य के तौर पे यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे त्रिरत्न, जैन धर्म के अंदर में तीन रत्नों को भी सजेस्ट किया गया कि ये त्रिरत्न है, ठीक है, रत्न है। तीन त्रिरत्न कौन कौन से थे? तो सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक आचरण, तीन त्रिरत्न के तौर पे देखे जाते हैं जैन धर्म के अंदर में। अगर तीन रत्न हैं आपके पास तो कौन कौन से? तो सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक आचरण, ये तीनों रत्न बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके जैन धर्म के अंदर में। अगर आप इन पंच महाव्रतों को फॉलो करते हो, आपको त्रिरत्न का नॉलेज है, ठीक है, तो आपको क्या होगा, केवल्य ज्ञान की प्राप्ति होगी। केवल्य ज्ञान की प्राप्ति मतलब क्या होता है? संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति, जिसको पूरा जैन धर्म समझ में आ गया, ठीक है, जैन धर्म को पूरी तरह से फॉलो कर रहा है, उसको संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति केवल्य ज्ञान कहलाता है, ठीक है।
और एक चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन ये भी है दोस्तों कि सिर्फ जैन धर्म के अंदर में 24 तीर्थंकर ही क्यों हुए, महावीर स्वामी ही आखिरी तीर्थंकर क्यों थे, ठीक है। तो नॉर्मली क्या हुआ कि उसके बाद जो भी बने ना वो जैन मुनि ही बने, ठीक है, वो महावीर स्वामी की जगह नहीं ले पाए, उतना बड़े तीर्थंकर के तौर पे नहीं आए, ठीक है। तो यहीं पर आखिरी तीर्थंकर था और यहीं से जैन धर्म की स्थापना आगे बढ़ती है, सबसे ज़्यादा विस्तार यहीं पर करती है, ठीक है, समझ में आता है। अब देखो जैन धर्म के अंदर में जैसे ही अब ज्ञान, केवल्य ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो धीरे धीरे आगे चल के क्या होता है, जैन धर्म दो भागों में बढ़ता भी है, ठीक है। वो महावीर स्वामी के शिष्य आते हैं, ठीक है, वो दो भागों में इसको बांटते हैं, श्वेतांबर और दिगंबर करके, ठीक है। उसको हम आगे थोड़ा सा भी पढ़ेंगे। सबसे पहले हम महावीर स्वामी के बारे में भी जानते हैं, क्योंकि महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे। बाकियों के बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है, ठीक है, ज़्यादा आपको पढ़ने के लिए नहीं मिलेगा, पर महावीर स्वामी के बारे में बहुत सारा चीज़ें हैं, क्वेश्चन उनके बारे में बनता है। महावीर स्वामी के बारे में बात करें तो महावीर स्वामी के जो पिता थे उनका नाम था सिद्धार्थ, ठीक है, वो जात्रक वंश के सरदार थे, ठीक है, जात्रक वंश के सरदार थे। उनकी माता का नाम था त्रिशला, ठीक है, त्रियसला, ठीक है। जो उनके बड़े भाई थे उनका नाम था नंदीवर्धन, उनकी पत्नी का नाम था यशोदा, ठीक है, पुत्री का नाम था प्रियदर्शनी, और पुत्री के जो पति हुए, इनके दामाद हुए, उनका नाम था जामिल, उनका नाम था, ठीक है। बचपन का नाम जो महावीर स्वामी थे उनका नाम था वर्धमान, ठीक है। जन्म जो इनका हुआ था 540 ईसा पूर्व के अंदर में इनका जन्म हुआ था, 540 ईसा पूर्व के अंदर में। इनको ज्ञान की प्राप्ति ऋजुपालिका नदी के किनारे हुआ था, साल वृक्ष के नीचे में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है। इनका जो मृत्यु होता है पावापुरी के अंदर में होता है मृत्यु, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व के अंदर में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनके बाद जैसे ही इनकी मृत्यु हुई तो उसके बाद जैन धर्म का हुआ होगा क्या, ये चीज़ें रहती हैं। तो जैन धर्म का यहाँ से विस्थापित मतलब दो भागों में विभाजन होता है, किस प्रकार से, तो स्थूल भद्र और भद्रबाहु दो शिष्य होते हैं महावीर स्वामी के, ठीक है। और उसके बाद ये मतलब ये जैसे दो गुरु हैं एक तरह से मान के चलो, स्थूलभद्र और भद्रबाहु दो गुरु हैं, उनके शिष्य होते हैं श्वेतांबर और दिगंबर, ठीक है। यहाँ से ये दो पार्टों में जैन धर्म को बांट देते हैं। जो श्वेतांबर होते हैं वो हमेशा सफ़ेद कपड़े, व्हाइट कपड़े पहनते हैं, वो श्वेतांबर अपने आप को कहलाते हैं जैन धर्म के अंदर में। और दूसरे दिगंबर जो नग्न रहते हैं, बिना कपड़ों के रहते हैं, वो दिगंबर कहलाते हैं। वो दोनों यहाँ से जैन धर्म का बंटवारा होता है, दो भागों में जैन धर्म यहाँ पे बंट जाता है, ठीक है, समझ में आता है। ये पूरा यहाँ पर क्वेश्चन रहता है दोस्तों, यहाँ पे जैन धर्म का आपको समझा दिया। तीसरा क्वेश्चन हम बात करें यहाँ पे इस Question paper का, तो तीसरा क्वेश्चन आता है भारत में द्वितीय नगरीकरण की प्रक्रिया की चर्चा कीजिए। किस प्रकार से द्वितीय नगरीकरण क्या था, किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में हम चर्चा करें, ठीक है। तो यहाँ पे आगे बताता है द्वितीय नगरीकरण के अंदर में कि मतलब देखो हड़प्पा सभ्यता के अंदर में हमने बात करते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का विकास किस प्रकार से हुआ। तो हड़प्पा सभ्यता का नगर का जब विकास हुआ तो एक चरण दो चरण, उसको हम दो चरणों के अंदर में पढ़ते हैं। तो हम यहाँ पे दूसरे चरण की बात कर रहे हैं कि दूसरा चरण का विकास किस प्रकार से हुआ, ठीक है, समझ में आता है।
देखो, दूसरे चरण की अगर मैं विकास की बात करूं तो ये जटिल सामाजिक आर्थिक प्रक्रिया के तौर पे देखा जाता है, मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट था विकास होना, उस चीज़ों को देखा जाता है। सामाजिक आर्थिक प्रक्रिया क्या थी, जटिल थी। ग्रामीण बस्तियों का मध्य शहरीकरण का उदय हुआ। जो गांव थे, छोटे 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 गांव थे, वो धीरे धीरे क्या हुआ, शहर में परिवर्तित होते चले गए, ठीक है। ये जो मतलब गार्डन चाइल्ड करके जो इतिहासकार है वो बताते हैं कि शहरीकरण, शहरीकरण क्या है, विगमानता निर्धारित मापदंड के आधार पर, वो अलग अलग तरह के मापदंड के आधार पर उन्होंने शहरीकरण बताते हैं कि शहर था कैसे। आज मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली के जिस क्षेत्र में रहता हूँ बुराड़ी में, ठीक है, दिल्ली के बुराड़ी के अंदर में रहता हूँ, तो वहाँ पे कई सारे जैसे घर के आसपास में मेरे खेत है, तो कई बार होता है ना कि रात में अचानक से उठो, देखने के बाद लगता है कि यार दिल्ली में ही रह रहा हूँ कन्फर्म, ठीक है, तो ये डाउटफुल होता है क्योंकि यहाँ पे ना खेती चल रहा है एकदम इस तरह से, एकदम कूड़ा कबाड़ा इस तरह से फैला हुआ है, या फिर मतलब आ, अलग माहौल है, ठीक है, लोग अलग तरह के, माहौल अलग है। पर वही अगर आप साउथ के दिल्ली में जाते हो या फिर नॉर्थ कैंपस की और दिल्ली विश्वविद्यालय की तरफ जाते हो, ठीक है, इंडिया गेट की तरफ जाते हो, ठीक है, राष्ट्रपति भवन की तरफ जाते हो, तो वहाँ का जो दिल्ली है वो लगेगा आपको, फील होगा कि हाँ आप दिल्ली में हो, ठीक है। बट वही अगर आप ना झुग्गी झोपड़ी की तरफ आ जाते हो ना, ठीक है, जो रूरल मतलब दिल्ली का जो ग्रामीण क्षेत्र है उसकी तरफ आने के बाद आपको लगेगा ही नहीं आप दिल्ली में हो, ठीक है। तो यहाँ पे नगरीय व्यवस्था की बात करता है। तो गार्डन चाइल्ड है वो नगरीय व्यवस्था के मतलब वो कुछ पैमाने तय करते हैं कि इस पैमाने के आधार पर हम कह सकते हैं कि नगरीय व्यवस्था थी, ठीक है, क्या था उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं, और दूसरा नगरीय दौर क्या था उसके बारे में भी हमें पता चलेगा। सबसे पहले तो घने समुदाय, ठीक है, घने मतलब क्या, जनसंख्या ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, जनसंख्या के आधार पर ज़्यादा होना चाहिए, ये माना गया। कृषि विशेषज्ञ होने चाहिए वो सारे, ठीक है, ये उन्होंने बोला, ठीक है। कराधान और धन संचय होना चाहिए। कराधान मतलब क्या, कपड़े उपड़े के व्यापारी हो, कपड़े हो उनके पास, और धन संचय, धन का इकट्ठा कर सकें, वो उस तरह की चीज़ें होती हैं नगर शहर के अंदर में। विशाल सार्वजनिक भवन, भवन सॉरी विशाल सार्वजनिक भवन नगरों के अंदर में हमें देखने के लिए मिलते हैं, जो मैरिज हॉल होते हैं एक तरह से कमर्शियल हॉल होते हैं, उस तरह की बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है। शासक वर्ग नगरों के अंदर में देखने को मिलता है, जो एक रूलर होता है, शासक होता है, वो देखने के लिए मिलता है। लेखन की तकनीक का विकास नगरों के अंदर में हमें देखने के लिए मिला। आपको आज के समय से कंपेयर नहीं करना है, ठीक है, आपको हड़प्पा कालीन समय में जाना है, उसके हिसाब से वहाँ पे कंपेयर करना है कि जो गांव था, ग्रामीण क्षेत्र था, वहाँ पे क्या चीज़ें नहीं थी और नगर के अंदर में क्या था, जो दोनों को डिफरेंसेस किस तरह से वो बताता है। तो नगर के अंदर में पढ़ने लिखने का ज़्यादा सामान नहीं मिलता, पर शहर के अंदर मिलता है। मतलब क्या, वहाँ पर लेखन कला का विकास था, लेखन कला का तकनीक था, इसके बारे में हमें समझ में आता है। पूर्वानुमान वैज्ञानिक, ठीक है, नगर के अंदर में क्या होता है, जो रह रहे हैं उनके बारे में उनको काफ़ी नॉलेज होता है चीज़ों के बारे में। आज दिल्ली में रह रहे हैं तो केंद्रीय सरकार ने कुछ भी चीज़ें लॉन्च करी तो हमें पहले पता होता है कि ये चीज़ें हुई। वही एक बिहार में रहने वाला, यूपी में रहने वाला या फिर कहीं और रहने वाले जो व्यक्ति है उसको आइडिया नहीं मिलता कि क्या हुआ, ठीक है। यूपी के अगर लखनऊ में रह रहा है तो यूपी में क्या क्या चीज़ें होने वाली है उसको आइडिया मिलेगा, क्योंकि वो लखनऊ यूपी की राजधानी है तो वहाँ पे चीज़ें सबसे पहले होंगी, बाकी जगह पे उसका इम्पैक्ट बहुत धीरे रहेगा। तो यहाँ पे ये भी देखा जाता है, मतलब तकनीकी के तौर पर बहुत ज़्यादा विकसित होता है नगर, ये माना गया।
ठीक है, कलात्मक जो मतलब जो आर्ट है, कलात्मक अभिव्यक्ति है, वो भी नगरों के अंदर में देखने के लिए मिलता है। साथ साथ में व्यापार और महत्वपूर्ण सामग्री नगरों के अंदर में इजी टू अवेलेबल है। ठीक है, कुटुंबकीय जो संरचना है वो महत्व की कमी है, मतलब जो सगे संबंधी है नगर के अंदर में उसकी कमी देखने के लिए मिलती है। कुटुंबीय संरचना का कमी कमी देखने के लिए हमें नगरों के अंदर में मिलती है, उसकी गिरावट देखने के लिए मिलती है, कमी देखने के लिए मिलती है, ये यहाँ पे माना जाता है। ठीक है, समझ में आता है। अगर हम यहाँ पे भारत के नगर शहरीकरण की बात करें, किस तरह से नगरीकरण था, किस तरह से शहरीकरण था भारत का, ठीक है, तो यहाँ पे नॉर्मली देखा जाता है कि प्रथम दौर के अंदर में तीसरी शताब्दी से पहला दौर शुरू होता है और दूसरी ईसा मतलब तीसरी शताब्दी से शुरू होता है और दूस, दो, दूसरी ईसा पूर्व तक वहाँ पे चलता है पूरी नगरीकरण का दौर, पहला दौर, जिसके अंदर में सिंधु घाटी और हड़प्पा के रूप में विकसित होता है पूरा चीज़ें। ठीक है, दूसरे दौर के अंदर में क्या होता है, छठी ईसा पूर्व से शुरू होता है, चौथी ईसा पूर्व तक चलता है। ठीक है, जिसके अंदर में मगध राज्य का गठन किया जाता है। ठीक है, शहरी केंद्र के तौर पर नए नए राज्यों का उदय होता है, जिसको महाजनपद के तौर पर भी जाना गया, आगे चलकर हम पढ़ते हैं। ठीक है, व्यापारी और शिल्पकारी केंद्र के तौर पर उभरते हैं, व्यापारिक केंद्र के तौर पर उभरते हैं। ठीक है, मगध प्रशासनिक और शहरों का मुख्य केंद्र के तौर पर उभरता है, गंगा के किनारे में समृद्ध क्षेत्रों का उदय होता है। ठीक है, मापदंड तकनीक का विकास किया जाता है, घनी जनसंख्या वाले शहरों को, जो घनी जनसंख्या वाले क्षेत्र थे उनको शहरों का दर्जा दिया जाता है। तो ये दूसरी नगर प्रक्रिया थी। इसके अंदर में नॉर्मली हम क्या बताएंगे, पहले वाले में तो गार्डन चाइल्ड जो थे उनके बारे में हम बता देंगे कि भैया गार्डन चाइल्ड की मापदंड की प्रक्रिया ये है जो नगर होते हैं। दूसरा चीज़ हमने बताया कि पहले का जो नगर का चरण क्या था वो है, और दूसरे नगर चरण का ये है। दूसरे नगर के चरण में क्या हुआ था, तो महाजनपदों का उदय होता है, मौर्य साम्राज्य का उदय होता है, किस प्रकार से नगर व्यवस्था, शासक व्यवस्था किस प्रकार का था उसके बारे में होता है, वो सारा कुछ आप यहाँ पे डिफाइन करोगे, नंबर अच्छे मिल जाएंगे, कहीं नंबर नहीं भाग रहे। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा आता है, भारतीय सामंतवाद संबंधित विवादों की चर्चा कीजिए। सामंतवाद होता क्या है, तो सामंतवाद का सिंपल सा अर्थ होता है फ्यूडलिज्म, इंग्लिश में हम बोलते हैं, जिसका अर्थ जर्मन भाषा के अंदर में फ्यूड से बना है। ठीक है, फ्यूड, फ्यूड का मतलब क्या होता है, भूमि का टुकड़ा, छोटा सा भूमि का टुकड़ा जिसको हम फ्यूडलिज्म इंग्लिश में कहते हैं। ठीक है, भारत के अंदर में फ्यूडलिज्म को अगर भारत के नज़रिए से देखा जाए फ्यूडलिज्म को, तो कहा जाता है कि भूमि का ऐसा भाग जो सेवा करने के बदले में कुछ शर्तों पे दिया गया हो, जिसका स्थायी मतलब जो इसका स्वामी जो है सामंत खेती करने वाले के लिए देता है, मतलब खेती करने के लिए देता है, जो जिसने जो जमीन का मालिक है। मतलब मान लो आपने मेरी कोई सेवा करी, आपने हमारे चैनल दी आपको लाइक किया, शेयर किया, सब्सक्राइब किया, जो उसका मेंबरशिप है आपने उसके लिए ज्वाइन किया, जो भी बेनिफिट है उसका आप लाभ ले रहे हो, आपने हमारी सेवा करी, ठीक है, हमने उसके बदले में क्या किया, आपको वीडियो दिया, ठीक है, तो सेम क्या, सेवा के बदले में वो भूमि का टुकड़ा देते थे, और उस वीडियो से आप क्या कर सकते हो, आप उससे सीख सकते हो, अपने अच्छे नंबर ला सकते हो, कोई भी डाउट आप उससे हम डायरेक्टली पूछ सकते हो।
सेम तो उस व्यक्ति ने क्या किया, जमीन के बदले में जो जमीन दिया ना, तो जमीन के बदले में उस व्यक्ति से क्या लेता है, तो शर्तें कुछ रखता है। शर्तें किस प्रकार का, कभी भी सैन्य मदद की जरूरत हो, ठीक है, कभी सैन्य मदद की जरूरत हो, कभी आर्थिक मदद की जरूरत हो, तो आप क्या करोगे, आर्थिक मदद करोगे। तो ये भारतीय सामंतवाद कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। इसका जो उदय देखने के लिए मिलता है सबसे पहले तो मध्य फ्रांस के बाद इंग्लैंड, जर्मनी, दक्षिण इटली में इसका विस्तार देखने के लिए मिलता है। इसका जो टाइम पीरियड रहता है 600 ईसा से लेकर 1500 ईसा बीच का टाइम पीरियड पूरा देखा जाता है, ठीक है, सामंतवाद का। भारतीय सामंतवाद के अंदर में नॉर्मली ये माना जाता है कि जमीन का एक ऐसा टुकड़ा जो भूस्वामी के द्वारा कुछ शर्तों पे सामंतों को दिया जाता था, ठीक है। शर्त किस प्रकार के होते थे भैया, कभी आर्थिक मदद चाहिए हो तो आप दोगे, कभी सैन्य मदद चाहिए हो तो आप दोगे, ठीक है। एक एग्जांपल से आप इसको बहुत ईजिली समझ सकते हो। सपोज करो एक राजा है, उसका ये पूरा एरिया है राजा का, राजा का जो महल है वो बीच में यहाँ पर है। अब मान लो यहाँ से कुछ आक्रमणकारी आ रहे हैं, वो यहाँ पे आक्रमण करना चाहते हैं। अब राजा का जो सैनिक है वो इस एरिए में, इस एरिए में है, इस एरिए में राजा ने सैनिक लगाया नहीं, सोचा कि यार इस साइड में तो मेरा फेस है, कौन हमला करेगा, मेरे सामने से कौन हमला करने की हिम्मत है, और सारा सैनिक इधर है राजा का। अब राजा का, अगर राजा ने अपना बच्चा सैनिक इधर से लेकर आया तो इधर से भी हमला कर देगा कोई, ठीक है। तो अब राजा करे तो करे क्या, तो उन्होंने क्या किया, सामंतों का उदय किया। सामंतों को उदय से करने से क्या, सामंतों को बोला कि भैया देख इधर की जमीन तेरी हो गई, राजा मैं ही हूँ, स्वामी मैं ही हूँ तेरा, टैक्स तू मुझे ही भरेगा, पर जमीन तेरी है गई। जमीन रखने के साथ साथ में तेरा बेनिफिट क्या है कि तू अपने साथ में क्या कर सकता है, कुछ सेना रख सकता है। बदले में क्या करे, तू मुझे कभी जरूरत पड़े तो सेना को मेरे लिए लड़ा करे, लड़ाई कराएगा। आपने गेम ऑफ थ्रोन देखी होगी जिसमें सेवन किंगडम्स थे, ठीक है। तो सेवन किंगडम्स किसके प्रति वफादार थे, तो एक किंगडम के प्रति, जो राजा होता था, किंग होता था, उसके प्रति वफादार थे। अगर राजा कभी युद्ध कर रहा है तो उन सेवन किंगडम्स को भी लड़ाई में आना पड़ेगा, ठीक है। तो उस तरीके से यहाँ पे चीजें चलती थी, जो सामंतवाद कहलाता था। समझ में आया होगा आप सबको, आपको चीजें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे डी डी कोसाम्बी के द्वारा एक बुक लिखी गई जिसका नाम था an introduction to the study of Indian history 1956, ठीक है। 1956 के अंदर में एक बुक लिखी गई थी जिसके अंदर में दो चीज़ों के बारे में बात की जाती है, ऊर्ध्वगामी और अवर्धगामी के बारे में बात किया जाता है। ऊर्ध्वगामी मतलब क्या, ऊपर से सामंतवाद और नीचे से सामंतवाद। अर्धगामी मतलब नीचे से सामंतवाद। ऊपर से सामंतवाद मतलब क्या, एक राजा द्वारा, एक राजा द्वारा भूमि का टुकड़ा दे जाना, मतलब ऊपर से सामंतवाद, ऊपर के तरीके, ऊपर से आया ना, ठीक है। किंग ने, किंग ने एक व्यक्ति को जमीन दिया, ठीक है, जमीन का टुकड़ा दिया, तो ये क्या हुआ, ऊपर से सामंतवाद आया। अब मान लो मैं एक आम इंसान हूं, मुझे भूमि दान करने का बड़ा शौक चढ़ा, मतलब दानवीर बनना है, कर्ण बनना है, तब उसके बाद क्या किया मैंने, किसी व्यक्ति को हमने दान कर दिया जमीन का टुकड़ा। तो अब ये जिस व्यक्ति को दिया उसके पास वो जमीन आ गया ना, वो भी क्या हुआ, जमीन का अधिकारी बना। बस वहाँ पर थोड़ा शर्तें चेंज हो जाती हैं, अलग चीजें हो जाती हैं, तो वहाँ पे भी नीचे से सामंतवाद यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। सामंतवाद के कारण से क्या होता है, सामंतवाद का इंपैक्ट क्या पड़ता है समाज के अंदर में, उसके बारे में बात करें तो नए नए शहरों का उदय होता चला गया। राजा का जो वर्चस्व वो धीरे धीरे घटता चला गया। राजा की शक्तियां तो कुछ समय तक आगे रहीं, पर राजा जैसी कमजोर पड़ा ये अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें रहती हैं। साथ साथ में बेनिफिट भी अगर देखोगे तो राजा की शक्तियाँ बढ़ते हुए दिखती हैं कई जगह पे। किस तरह से बढ़ती हुई हैं, सोलह महाजनपदों को अगर आप स्टडी करोगे तो मौर्य काल के अंदर में सोलह सोलह महाजनपदों के कारण से सैन्य शक्ति का विस्तार होता है, ठीक है। राजा का शक्ति बढ़ती है, तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो डीडी कोसाम्बी कहते हैं कि जो सामंतवाद है भारत के अंदर में दो प्रकार के थे, कौन किस प्रकार के, तो एक ऊपर से सामंतवाद, एक नीचे से सामंतवाद। ऊपर से सामंतवाद को ऊर्ध्वगामी कहते हैं और नीचे से सामंतवाद को अर्धगामी कहा जाता है, ठीक है, हिंदी के अंदर में। सामंतवाद का उदय राजा द्वारा वेतन की जगह पे भू अनुदान के रूप में भी माना जाता है। एक तो ये हुआ कि जमीन का टुकड़ा दिया कुछ शर्तों के साथ में किसी व्यक्ति को, तो वो सामंत कहलाया। और अगर मेरे पास वेतन नहीं है, जग, जमीन दे देता हूँ वेतन की जगह पे, सैलरी की जगह पे, तो वो भी सामंतवाद धीरे धीरे बनता चला गया। किसी पंडित ने पूजा कराया, पंडित से खुश हुआ, चल भैया ये जमीन का टुकड़ा तेरा हो गया आज से, तो धीरे धीरे करके ये भी एक सामंतवाद का रूप बनता चला गया, ठीक है। अनिरुद्ध सामंतों से जो नजराने होते थे ना राजाओं के द्वारा, नजराने के तौर पर भी खुश हुआ किसी से, कोई किसी ने युद्ध में जीत गया, किसी ने कुछ राजा के लिए कर दिया, राजा ने खुश हो गया तो उसको भी जमीन का टुकड़ा दे दिया, तो वो भी धीरे धीरे एक सामंत का रूप लेते हुए चला जाता है यहाँ पर, ये भी हम देखते हैं, ठीक है। राजा द्वारा किसानों को, ठीक है, अलग अलग तरह के जो मतलब बिचौलिए होते थे ना, वो मतलब राजा यहाँ पे क्या होता है, बिचौलियों की स्थिति होती है वो बढ़ती चली जाती है। मान लो मेरे पास बहुत सारा जमीन आ गया, अब ना ज़मीन आ गया तो मैंने क्या किया, दूसरों को देना चालू कर दिया, ठीक है। बीच में मतलब जो मिड वाले मैन होते हैं ना, मिडिल मैन होते हैं, उसकी तरफ वर्क करने लग जाना। तो यहाँ पे सामंतवाद का एक इंपैक्ट दिखता है क्या, बिचौलियों की संख्या में बढ़ोतरी होती है, बिचौलियों की संख्या बहुत ज़्यादा विस्तृत हो जाती है, ये भी यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे साथ साथ में देखा जाता है भूमि पर जो कर होते हैं उसके प्राप्त पूर्ण हो जाते हैं, ज़्यादा कर मिलता है, टैक्स मिलता है राजा को, ठीक है। और साथ साथ में न्याय और प्रशासनिक अधिकार राजा खो देता है, मतलब उस ज़मीन के ऊपर में उस व्यक्ति को जिसको सामंत बनाया उसके पास आ जाता है प्रशासनिक अधिकार, न्यायिक अधिकार, ठीक है। वो व्यक्ति उस क्षेत्र के अंदर में न्याय कर सकता है। अगर आपने गेम ऑफ थ्रोन देखा होगा तो पहले ही सीजन के अंदर में, पहले पार्ट के अंदर में क्या होता है, जब व्यक्ति जो वो वहाँ से जब जहाँ से वॉल था, ब्लैक वॉल, ठीक है, वहाँ से वो जब आ जाता है, वॉचर जो थे वहाँ से वो आ जाते हैं, ठीक है, भाग कर आ जाता है, तो जो स्टार्क होते हैं वो उसका गला काट देता है, ठीक है, गर्दन सर धड़ से अलग कर देता है। रीजन क्या होता है कि उस क्षेत्र के अंदर में जो स्टार्क था, विंटरफॉल था, उस क्षेत्र के अंदर में किसका राज चलता था, स्टार्क का राज चलता था। तो उसने क्या किया, उसका गला काट दिया, क्योंकि उसके पास न्यायिक अधिकार था, प्रशासनिक अधिकार था। प्रशासनिक अधिकार के थ्रू वो राज कर रहा था, उसने ये किया, न्यायिक अधिकार के तौर पर उसने उसका गला काटा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर भी सामंतों के अंदर में देखा जाता है, ठीक है। समझ में आता है कोई चीज़ें डाउट? सामंतवाद के कारण से देखा गया जाता है तो इंपैक्ट एक देखा जाता है, कृषक दास बहुत ज़्यादा बने, ठीक है, धीरे धीरे कृषक दासों की संख्या बढ़ी।
बलपूर्वक श्रम करवाया जाने लगा, ठीक है, मजदूरों की दासों की संख्या बढ़ने लगी, नगरों का पतन देखा जाने लगा, ठीक है, और मुद्रा का ह्रास देखा जाने लगा, क्योंकि राजा के पास सही तरीके से कर भी नहीं जाता था। स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छा चला, पर धीरे धीरे चीज़ें खत्म हो खत्म होते चली गई, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, बलूतेदार, ठीक है, क्या होता है बलूतेदार? होता क्या है बलूतेदार? सबसे बड़ा एक टॉपिक है, सबसे सबसे पहले समझे तो बलूतेदार क्या होता है, तो ग्रामिक सेवक, ठीक है, एक गांव के अंदर में अलग अलग कार्य करने के लिए अलग अलग लोग होते हैं। अगर आपको बाल कटाना है तो किसके पास जाओगे? नाई के पास, ठीक है। अगर आपको लकड़ का काम कराना है तो किसके पास जाओगे? तो बढ़ई के पास, ठीक है, ये होता है। अगर आपको लोहे का काम कराना है किसके पास जाओगे? लोहार के पास। सोनार का काम सोनार के पास, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग व्यक्ति है, तो इन सभी व्यक्तियों को जो ग्रामीण सेवाएं प्रदान करते हैं गांव के अंदर में, उसको हम बलूतेदार कहते हैं, ठीक है। ग्राम सेवक, मुख्यतः ग्राम सेवक के तौर पर हम इसको, कारीगरों को हम बलूतेदार के तौर पर डिफाइन करते हैं। ये दक्कन ग्रामीण समाज के अंदर में एक महत्वपूर्ण भाग है, ठीक है, इसके अंदर मतलब इंपॉर्टेंट है। ये यहाँ पे नॉर्मली क्वेश्चन के अंदर पूछ के आ रहे तो बलूतेदार संगठन की चर्चा कीजिए, होता क्या है इसके बारे में बताइए, उनके द्वारा किस प्रकार की सेवाएं दी जाती थी, वो मैंने अभी बता दिया आपको सेवाएं किस प्रकार की दी जाती थी। उन्हें प्रदान किए जाने वाले पारिश्रमिक पैटर्न क्या था, किस तरह से उनका चीज़ें होती थी, उसके बारे में बात करें। देखो यहाँ पे अगर हम बात करें ग्राम, एक गांव के अंदर में अलग अलग तरह के लोग होते हैं, अलग अलग काम के लिए अलग अलग व्यक्ति अपॉइंट किए जाते हैं। जैसे नाई, नाई बाल काटने के लिए, सोनार सोने का काम करने के लिए, बढ़ई लकड़ का काम करने के लिए, लोहार वो लोहे का काम करने के लिए, ठठेरा वाला बर्तन का काम करने के लिए। तो इस तरह से अलग अलग व्यक्ति होते हैं, सारे बलूतेदार कहलाते हैं, ठीक है। ये नॉर्मली जो मतलब निम्न वर्ग से संबंधित व्यक्तियों के अंदर में आते हैं। बलूतेदार की जो आय होती है वो बलूता कहलाती है, जो उनका इनकम सोर्स होती है वो बलूता कहलाती है। इनकम सोर्स बलूता, उस इनकम सोर्स को कमाने वाला बलूतेदार, बलूता बलूतेदार, ठीक है। ये मतलब नॉर्मली ये बलूतेदार की देखोगे आय जो होती है कृषि पर आधारित होती है, कृषि उपज के ऊपर आधारित होती है ना। गांव के अंदर में अगर कोई बंदा अभी जो भी वीडियो देख रहे हैं, जितने व्यूवर्स हैं, आप अपने घर के अंदर में देखोगे या अपने घर में पूछोगे, अगर गांव से आप बिलोंग करते हो तो हमारे गांव में क्या होता है कि अगर कोई नाई आया बाल काट के गया, तो यहाँ पे दिल्ली में क्या है, आप गए सैलून के अंदर में पचास रुपये सौ रुपये जो भी आपका चार्जेस है आपके वहाँ पे, आपने उसको पे कर दिया। पर गाँव के अंदर में क्या होता था, वो नाई आया तो उसको हम पे नहीं करते थे, उसको हम क्या करते थे, कुछ चीज़ें उसके बदले में देते थे, अनाज दे दिए चार किलो पाँच किलो, जितना बना उतना हमने अनाज दे दिया, ठीक है, वो अनाज लेके चला गया, कपड़े हुए कपड़े दे दिए। तो इस तरीके से वो क्या होता था कि वो अनाज के ऊपर में जो कृषि उपज थी उसके ऊपर में आधारित होती थी उनकी आय कई जगहों पे, ठीक है, इस तरह से। और उस आय को क्या कहा जाता था, बलूता कहा जाता था, बलूता यहाँ पे बोला जाता है, ठीक है। गांव के अंदर में जो निर्णायक भूमिकाएं होती थी, कहीं कोई डिसीजन लेना है उसके अंदर में बलूतेदारों की भूमिकाएं भी इंपॉर्टेंट मानी जाती थी। किस तरह के डिसीजंस के लिए, अगर एक गांव के अंदर में सभी तरह के लोग रह रहे हैं तो किस तरह के डिसीजन के लिए बलूतेदार को इंपॉर्टेंस माने जाएंगे। जैसे मान लो गांव का बजट पास कर रहे हैं कि भैया गांव के अंदर में ये विकास करवाना है, ठीक है, तो इस बजट के लिए ये चीज़ चाहिए, तो बलूतेदार की भूमिका वहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा।
भूमि की जोत, भैया ये वाला जमीन ये वाला व्यक्ति बेच जोतेगा, ठीक है, तो उस जोत के लिए भी बलूतेदार को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। जमाबंदी, गांव के अंदर में जो राजस्व सूची है, किस तरह से क्या टैक्स आया जाएगा, किस तरह से क्या चीज़ें हैं, ठीक है, वेतन क्या है, ठीक है, अनुदान किस तरह से जो भी दान वान दिए जाते हैं, गांव की खर्चा क्या है, उसके अंदर में ये जो चीज़ें होती हैं, चार पांच जो आइटम मैंने बताया आपको, इन सभी चीज़ों के अंदर में निर्णायक भूमिका के तौर पर बलूतेदार को भी शामिल किया जाता था। ऐसे तो यहाँ पे ये बताना क्यों जरूरी है कि इसके अंदर में शामिल किया जाता, रीज़न ये है कि इनको निम्न वर्ग में रखा जाता था, सबसे पिछड़े वर्ग निम्न वर्ग में रखा जाता था, जिनको सेवा कार्य के लिए अपॉइंट किया जाता था, जिसके कारण से इनको उतना ज़्यादा अहमियत नहीं मिलता था। इस कारण से यहाँ पे बताना जरूरी हो जाता है। बलूत की तीन श्रेणियां होती हैं, तीन तरह की श्रेणियों में बांटा जाता है बलूतों को, ठीक है। तीन श्रेणियों के अंदर में कुल बारह बलूतेदार होते हैं, ठीक है। बलूतों की तीन श्रेणी होती है और तीन के अंदर में टोटल बारह बलूते होते हैं, ठीक है। तीन श्रेणियां कौन कौन सी होती हैं, तो पहले श्रेणी को हम कहते हैं भरोली कास, ठीक है। श्रेणी को कास कहा जाता है, यहाँ पे कासा, ठीक है, कास, ठीक है, यहाँ पे कास कहा जाता है। अगर आ जाए ना बलूतों की कास बताइए कितनी कास होते हैं, तो कास मतलब होता है श्रेणी, तो यहाँ पे टोटल तीन श्रेणी होते हैं और उन श्रेणियों के अंदर में टोटल बारह बलूतेदार होते हैं, ठीक है। तो पहली श्रेणी को कहा जाता है भोरोली, ठीक है, भोरोली, भोरोली, ठीक है, भोराली, भोराली सॉरी भरा भोराली कहा जाता है पहली श्रेणी को, ठीक है, भोराली कास। भोराली कास के अंदर में कौन कौन से आते हैं, तो सूतर मतलब बढ़ई, ठीक है, लुहार, महार और मांग, ठीक है, तो इस तरह से चार आ जाते हैं। दूसरा श्रेणी आता है मधाली, मधाली कास मतलब मिडल वाले, मिडल वाले में कुम्हार, चमार, पराती, धोती, धोबी और नाई ये आ जाते हैं। तीसरा जो श्रेणी होता है ढकती का आता है लास्ट वाला, जिसके अंदर में आता है भाट, मुलाना, गुरावा और कोली। मुलाना मतलब मंदिर, मस्जिद का पुरानी, और गुरावा मतलब हो जाता है मंदिर का पुजारी, और कोली मतलब होता है पानी भरने वाला। पानी भरने वाला भी एक अलग व्यक्ति होता था गांव के अंदर में, तो वहाँ पे ये चौथे के अंदर में रखा जाता है। इन बलूतों से अलग आते हैं सुनार, ज्योतिषी और ग्राम रक्षक, ठीक है। जो सुनार है उनको बलूतों से अलग रखा गया, ठीक है, क्योंकि ये निम्न वर्ग के काम बहुत कम करते थे, उच्च वर्ग का ज़्यादा काम करते थे, ठीक है, तो इसके कारण से सुनारों को अलग रखा गया। ज्योतिषी जो थे वो निम्न वर्गों का नहीं, मतलब एक तो वो अलग वर्गों से अलग हटकर रखा गया उनको, ज्योतिषी को, जो ज्योति ज्योतिष विद्या का जिन्हें ज्ञान था। साथ साथ में ग्राम रक्षक जो गाँव वाँव की रक्षा का काम करते थे उनको अलग यहाँ पर जगह दी गई, बलूतेदार में उनको शामिल नहीं किया गया। तो मेनली तौर पर तीन बलूतेदार आते थे जिनको कासा कहा जाता था श्रेणियों को, ठीक है, कौन कौन से, तो भरो, भोराली कासा, ठीक है, माधाली कासा और डकाती कासा, ठीक है। बोधाली मतलब क्या होता है, भोराली मतलब पहला वाला, फर्स्ट वाला, आरंभिक, मध्य और आधुनिक, इस तरह से मान के चल लीजिए, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सात आता है, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में समाज की प्राकृतिक आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। समाज किस प्रकार का था, उसका प्रकृति किस प्रकार की थी उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। 18वीं शताब्दी की अगर बात करो तो 18वीं शताब्दी को अराजकता का युग कहा जाता है। अराजकता, अराजकता का युग कहने का मतलब क्या, जहाँ पर राज नहीं है सही तरीके से, लोकतंत्र स्थापित नहीं है, तो उसको अराजकता का युग कहा गया 18वीं शताब्दी को। क्यों, क्या कारण था अराजकता का युग कहने का, उसके बारे में हम डिस्कस करें तो 18वीं शताब्दी के जो कुछ इतिहासकार हैं उसको अंधकार युग के तौर पे देखते हैं। अर्थव्यवस्था, ठीक है, और अर्थव्यवस्था के लिए अराजकता का युग कहा गया। इसका कारण ये था कि 18वीं शताब्दी के अंदर में मुगलों का पतन हुआ, ठीक है, 18वीं शताब्दी के अंदर में मुगलों का पतन हुआ। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बनता है, क्या मुगलों के पतन होने से ही अराजकता थी, क्या मुगलों के पतन से पहले अराजकता नहीं थी? तो ये नहीं है, पूरा आप उसको पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा। मुगलों का पतन हुआ 18वीं शताब्दी के अंदर में, मुगल जो शासक थे वहाँ पर 18वीं शताब्दी के अंदर में उनका पतन हो जाता है। परिणाम स्वरूप उसका क्या आता है, चीज़ें क्या आता है, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पतन भी देखने के लिए मिलता है। जैसे अब मुगल सब थे ना, तो जब तक क्या था, अंग्रेज सब थोड़ा डरे हुए थे, वो भारत के ऊपर में उनके सांस्कृतिक, आर्थिक, राजनीतिक जो शक्ति थी उसका वो विरोध नहीं करते थे, ठीक है, जब तक मुगल थे। जैसे ही मुगल बादशाह सब कमजोर पड़े, ठीक है, तो उनका पूरा एक छत्र राज हो गया कि भैया अब तो कोई है ही नहीं राजा, मैं ही हूँ। वो तो बंदा, मान लो किसी व्यक्ति का बहुत बड़ा जमीन है, आपका छोटा सा जमीन उसके पास में है और व्यक्ति बहुत खड़ूस है, ठीक है, बहुत खड़ूस है, बहुत हरामी है। जैसे ही वो व्यक्ति एक दिन पता चला आपको गायब हो गया या मर गया या कुछ भी हो गया, अगले दिन से ना आप उस जगह पे एकदम खुले सांड की तरह घूम सकते हो, क्योंकि वो व्यक्ति है ही नहीं, कोई रोक टोक करने वाला है ही नहीं। You are the king of that place, ठीक है। तो इस तरीके से था। तो सेम यहाँ पे देखा जाता है, जैसे मुगलों का पतन हुआ, जो अंग्रेज थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उनका पूरा आधिपत्य एक तरह से देखने के लिए मिलता है। और वहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पतन देखने के लिए मिल जाता है। इरफान हबीब इतिहासकार कर इतिहासकार हैं इरफान हबीब, वो कहते हैं कि ये अंधाधुंध लूट, खसोट, अराजकता और विदेशी सत्ता का विजय का युग रहा, ठीक है। मतलब उस टाइम पे क्या हुआ, जैसे मुगल सत्ता का अंत हुआ तो अंधाधुंध लूटपाट शुरू हो गई, ठीक है, अराजकता का पूरा टाइम पीरियड रहा और विदेशी सत्ता का विजय, जो विदेशी सत्ता थी, अंग्रेजी सत्ता थी, वो विजय यहाँ पे जीत रही थी, वो यहाँ पे दिखाते हैं। साथ साथ में कहते हैं ब्रिटिश सत्ता द्वारा जनता, जो जनता पर करों की भारी मार पड़ी, ठीक है, क्या किया उन्होंने, कर लगा दिया, टैक्स लगा दिया, बहुत ज़्यादा टैक्स जनता को भरना पड़ा। इससे किसानों तथा जो कारीगर थे उनका धीरे धीरे करों पर, मतलब भारी भारी करों का बोझ बढ़ता चला गया किसानों के ऊपर में। मेनली जब भी टैक्स होता है ना तो लोगों को ये लगता है कि यार ये मिडिल क्लास में पड़ रहा है, ठीक है, ये लोअर क्लास में पड़ रहा है। उसका इनडायरेक्टली डायरेक्टली ना जो निम्न तबका है, मिडिल क्लास हो, उसके अंदर में लोअर क्लास हो, सभी की ऐसी तैसी हो जाती है करों का जो टैक्स का जो बोझ पड़ता है वो। तो यहाँ पे इरफान हबीब ये कहते हैं कि जो ब्रिटिश सत्ता थी उसने क्या किया, जनता के ऊपर में करों का भारी मार पड़ा, ठीक है, संसाधनों का निष्कासन हुआ, जो भारत से जो संसाधन थे, रिसोर्स थे, वो बाहर लेके जाया जाने लगा। साथ साथ में जो टैक्स था वो टैक्स की मार लोगों पे बहुत ज़्यादा पड़ी, तो ये भी यहाँ पर बताया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। विकास एवं निरंतरता जो थी, विकास की जो गति थी उसके अंदर में बहुत ज़्यादा कमी आई, ठीक है, पूरा वो मतलब देखो किसी भी टॉपिक पे हम जब डिस्कस करते हैं तो दो सेगमेंट होते हैं। क्या सेगमेंट होता है? एक सेगमेंट कहता है कि हाँ ये चीज़ें सही हैं, दूसरा सेगमेंट कहता है गलत है। इरफान हबीब आए, उन्होंने बोला भैया ये अराजकता का युग है। कई सारे इतिहासकार आए, उन्होंने बोला ये अराजकता का युग है, इन्होंने लूट खसोट किया है, पूरा एकदम तबाही मचा दी। पर वहीं पर कई सारे इतिहासकार ऐसे थे जिन्होंने उसका गुणगान किया, उस टाइम पीरियड का गुणगान किया। आज के समय में भी काफ़ी सारे जो इंडियंस हैं वो ईस्ट इंडिया कंपनी को अप्रिशिएट करते हैं कि भारत आज ईस्ट इंडिया कंपनी के कारण स्टेब्लिश है। भारत का जो राज्यसभा है, सर्वोच्च न्यायालय है, भारत की जो पूरी व्यवस्था है, लोकतंत्र है, वो ईस्ट इंडिया कंपनी की देन है, ठीक है, अंग्रेजों की देन है। ये उसके लिए वो मतलब थैंकफुल है। पर वहीं पर कहते हैं कि उन्होंने क्या किया, हमारी संस्कृति को, हमारी जो व्यवस्था थी उसको नाश कर दिया। तो यहाँ पे अलग अलग विचार मतभेद मिलता है देखने के लिए। तो देखो इरफान हबीब ने क्या कहा कि अराजकता का युग था, उसका कारण कौन था, तो विदेशी कंपनी थी, ठीक है। पर वहीं पर एक इतिहासकार आते हैं जिनका नाम है सी ए बेली, ठीक है, सी ए बेली करके आते हैं इतिहासकार। ये कहते हैं कि अठारहवीं शताब्दी को आर्थिक जीवन का निरंतरता विकास की सती मानी गई, शहरी केंद्रों का विकास होता है, कृषि क्षेत्र का विस्तार होता है, सूती वस्त्र उद्योग का विस्तार होता है, ठीक है, नए व्यापारिक मार्ग खुलते हैं, ठीक है, पंजाब में पंजाब का भी पुनरुत्थान होता है और भड़ोच में वस्त्र निर्माता मुख्य केंद्र के तौर पर बनता है और आगे बढ़ता है, ठीक है, खूब फला फूलता है, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है, समझ में आता है। तो दो यहाँ पे अलग अलग सेगमेंट हुए, आपको दोनों को डिफाइन करना है कि किस तरह से जो वहाँ का अठारहवीं शताब्दी का समाज किस प्रकार था, समाज की प्रकृति किस प्रकार की थी, वो बतानी है। पहले मैं आप बता दूँ कि अराजकता का काल था भैया, कई सारे इतिहासकारों ने बोला, इरफान हबीब ने बोला, ठीक है, उसके बाद में सी ए बेली करके जो थी इतिहासकार, उसने बोला कि जो पूरा टाइम पीरियड अठारहवीं शताब्दी का वो धीरे धीरे निरंतरता के साथ साथ विकास का काल के तौर पर वहां पे वो डिफाइन करती हैं, ठीक है, समझ में आता है। ये कहीं पे कोई डाउट, अगर कोई डाउट हो कमेंट कीजिए, कमेंट के अंदर मैं आपका डाउट को सॉल्व कर दूंगा। आप डायरेक्टली WhatsApp पे भी कॉन्टैक्ट करके आप मुझसे अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका आ जाता है आठवां क्वेश्चन, भारतीय समाज में राष्ट्रवादी विचारधारा पे चर्चा कीजिए। जो भारतीय समाज है उसके अंदर में राष्ट्रवादी विचारधारा, राष्ट्रवादी विचारधारा होता क्या है, जहां पे राष्ट्र के प्रति जो भावना भावना होती है बहुत ज्यादा तेज होती है, मतलब राष्ट्र प्रथम माना जाता है, राष्ट्र को प्रथम देखा जाता है, ठीक है, तो उस भावना को हम राष्ट्रवादी विचारधारा कहते हैं। जहां पे देश, राष्ट्र, जगह को हम ज्यादा इंपॉर्टेंस दी, दी जाती है तो उसको हम राष्ट्रवादी विचारधारा कहते हैं, ठीक है। तो राष्ट्रवादी विचारधारा के ऊपर में चर्चा कीजिए भारतीय समाज के संदर्भ में। तो यहाँ पर प्रोफेसर बिपिन चंद्र आते हैं जो कहते हैं राष्ट्रवादी विचारधारा में जो राजनीतिक और वैचारिक प्रवृत्तियां हैं वो महत्वपूर्ण होती हैं। राजनीतिक और वैचारिक प्रवृत्तियां प्रमुख प्रमुख पर, प्रमुख तौर पर वो संघर्ष के काल के तौर पर देखा जाता है, जो ये राष्ट्रवादी विचारधारा है उसको संघर्ष के तौर पर देखा जाता है, ठीक है। वर्ग, जाति और धार्मिक आधार पर इसका विभाजन देखने के लिए मिलता है राष्ट्रवादी विचारधाराओं के अंदर में कि भैया ये राजपूत है, इस ये हमारे साथ है, ये बंदा वर्ग जाति, ठीक है, वर्ग जाति और किसके आधार पर, सामाजिक आधार पर, धार्मिक आधार पर। आज के समय में एक मेंटलिटी बनी हुई है लोगों की ठीक है कि अगर जो जय श्री राम बोल रहा है, सॉरी जय श्री राम नहीं, वंदे मातरम जो बोला वो मतलब राष्ट्रवादी है, जिसने नहीं बोला वो राष्ट्रवादी नहीं है। पर यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बनता है, ठीक है, दो क्वेश्चन तो दो बनते हैं। एक तो क्या ये सच में ऐसा है कि वंदे मातरम नहीं बोला तो वो राष्ट्रवादी नहीं है? दूसरा क्वेश्चन ये भी बनता है कि वंदे मातरम बोलने में प्रॉब्लम क्या है? आप अगर देश से प्रेम करते हो तो बोलने में प्रॉब्लम क्या है? तो यहाँ पे कुछ ये भी बोलते हैं कि भैया प्रेम करते हो तो दिखाने की जरूरत क्या है, मन में रखा ना, मैंने मन में बोल लिया, तेरे सामने क्यों बोलूँ, बोल के क्यों प्रूफ करूँ। तो ये भी चीज़ें मैं यहाँ पे किसी को सही किसी को गलत नहीं बता रहा, बट यहाँ पे चीज़ें वो हैं। तो यहाँ पे जो बिपिन चंद्र थे, प्रोफेसर बिपिन चंद्र इतिहासकार हैं, आपको कई सारे बिपिन चंद्र की बुकें पढ़ने के लिए मिलेंगे, आपके बुक के अंदर में आर्टिकल्स कई सारे देखने के लिए मिलेंगे बिपिन चंद्र के। तो यहाँ पे क्या कहते हैं, वर्ग, जाति और धार्मिक आधार पर राष्ट्रवाद के अंदर में विभाजन देखने के लिए मिलता है। ठीक है, विभाजन के कारण से क्या होता है, अत्यधिक महत्व नहीं मिल पाता है राष्ट्रवादी विचारधाराओं को। क्या होता है, बढ़ जाता है, जो विचारधारा थी ना कई जगहों पर धीरे धीरे बढ़ती हुई चली जाती है, जिसके कारण से इसकी वैल्यू कम होती चली जाती है। अधिकांश जो राष्ट्रवादी उदारवादी जो जनवादी प्रकृति है वो जन जन मतलब जो निजी संपत्ति की पवित्रता और मुख्य सुरक्षा के बारे में बात करता है। देखो राष्ट्रवादी विचारधारा से जुड़े हुए काफ़ी सारे लोग हैं, उसमें से कई सारे लोग अपने स्वार्थ के लिए लड़ रहे हैं कि भैया ये चीज़ें ऐसी चाहिए, ठीक है। वहीं पर कुछ जो थे सामाजिक श्रेणीबद्धता के आधार पर खड़े होते हैं। तो यहाँ पर राष्ट्रवादी विचारधारा सामाजिक श्रेणियों में बंटने होने के कारण से ये मतभेद भी देखने के लिए मिलता है। राष्ट्रवादी धारणा का वैचारिक अगर जड़ें देखें तो क्या देखने के लिए मिलता है कि भैया शिक्षा पर नियंत्रण हो हमारा, ठीक है, राज्य पर नियंत्रण हो हमारा, आधुनिक मतलब समाज का निर्माण हो, ठीक है, पूंजीवादी उपकरण जो मतलब थे उसका विकास हो, निजी संपत्ति और सुरक्षा का परिभा पर, मतलब परिणाम मिले, ठीक है, जो भी है निजी संपत्ति सुरक्षा उसका अधिकार मिले, कानूनी अधिकार मिले, इसके बारे में राष्ट्रवादी विचारधारा जो भी थे वो बोलते हैं, भारतीय राष्ट्रवादी विचारक बोलते हैं। ठीक है, तो ये सारा कुछ यहाँ पे इस सेगमेंट में आ जाता है। नॉर्मली यहाँ पे डिफाइन करना है कि भारतीय राष्ट्रवादी विचारधारा है क्या, भारतीय समाज के अंदर में भारतीय राष्ट्रवादी जो विचारधारा है वो किस प्रकार से वर्क करता है, किस प्रकार से हम उसको चर्चा करते हैं, उसके बारे में यहाँ पे डिफाइन करते हैं। जिसके अंदर में सबसे पहले हम बताते हैं प्रोफेसर बिपिन चंद्र के बारे में कि वो क्या मानते हैं, किस तरह से वर्ग जाति जो धर्म के आधार पर किस तरह से बढ़ता है, उसके कारण से राष्ट्रवादी विचारधारा किस तरह से कमजोर पड़ जाती है, वो हमने यहाँ पे बताया। साथ साथ हम बताते हैं कि कुछ जो मतलब जो खड़े थे राष्ट्रवादी विचारधारा को लेकर लड़ रहे थे वो अपने स्वार्थ के लिए खड़े थे। कई जगहों पे देखने के लिए हमें मिलता है जहाँ पे वो अपनी निजी संपत्ति और पवित्रता सुरक्षा की मांग करते हैं कि भैया मेरी संपत्ति को बचाया जाए, बाकी को छोड़ो यार, ख़त्म करो। कुछ वहाँ पे सामाजिक श्रेणीबद्धता की बात करते हैं कि समाज को एक सूत्र में बांधा जाए, ठीक है, एक साथ रखा जाए, उसकी बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, समझ में आता है। तो ये आठवां क्वेश्चन है, इस तरह से नॉर्मली आप डिफाइन कर सकते हो और बुक के अंदर में बहुत अच्छे से दिया हुआ है, अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो वहाँ से भी देख सकते हो। नौवे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नौवा क्वेश्चन कहता है औपनिवेशिक वन नीति की चर्चा कीजिए। जो औपनिवेशिक वन वन नीति है, फॉरेस्ट पॉलिसी है, उसके बारे में बात करते हैं। तो फॉरेस्ट पॉलिसी की जब हम बात करते हैं तो 1865 के अंदर में फॉरेस्ट पॉलिसी अंग्रेजों के द्वारा लाई जाती है, जिसको भारतीय वन अधिनियम कहा जाता है। 1864 के अंदर में, पैंसठ में आई, 1864 के अंदर में एक साल पहले स्थापित मतलब अंग्रेजों द्वारा एक इंपीरियल वन विभाग के स्थापित किया जाता है, ठीक है, जिसके द्वारा क्या जाता है कि कानून एक बनाया जाता है, मतलब ब्रिटिश के द्वारा एक कानून बनाया जाता है, ब्रिटिश अधिकार दिया जाता है जंगलों के ऊपर में, जहां पर क्या होता है भूमि का जो पूरा सरकारी अधिकार मतलब सरकारी घोषित कर दिया जाता है, जितने भी जंगल हैं जितने भी जमीन है सबको सरकारी घोषित किया जाता है। अब देखो थोड़ा सा समझो, पूरे टाइम पीरियड को समझो। 1865 के अंदर में भारतीय वन अधिनियम लाया जाता है। उससे पहले एक साल पहले इंपीरियल वन विभाग की स्थापना की जाती है। इंपीरियल वन विभाग के द्वारा एक कानून पास किया जाता है जिसके थ्रू जो भी भूमि है वो सभी सरकारी भूमि है, ये यहाँ पे कह दिया जाता है, सरकार के अंडर में वो सारे अधिकार आ जाते हैं। अब यहाँ पे भारतीय वन अधिनियम आ गया। भारतीय वन अधिनियम आने के कुछ साल बाद मतलब 1878 की हम बात करते हैं, 78 की, जिसके अंदर में भारतीय अधिनियम दोबारा से रिवाइव किया जाता है, ठीक है, उसको दोबारा से लाया जाता है, जिसके अंदर में सभी बंजर भूमि, जो बंजर भूमि थे उस पर संप्रभुता ब्रिटिश सरकार का होगा, ब्रिटिश सरकार का अधिकार होगा। आरक्षित और संरक्षित वनों के अंदर में उसको विभाजित किया गया, ठीक है, वनों के मतलब श्रेणियां बांटी गई, एक आरक्षित वन हो गया, एक संरक्षित वन हो गया, ये माना गया। संरक्षित वनों के मामले में स्थानीय अधिकार से इनकार किया गया। जो संरक्षित वन है, जो सेपरेट रिजर्व फोर्स है, ठीक है, रिजर्व फॉरेस्ट है, उसके अंदर में कोई भी स्थानीय अधिकार नहीं दिया गया। जो वहाँ के लोग हैं, जो जनजाति हैं, जो आदिवासी हैं, उनके ऊपर उनके पास कोई अधिकार उसको लेकर नहीं था, ठीक है। वनों का जो भाग है, वनों को तीन भागों में यहाँ पे डिफाइन किया गया, तीन भागों में बांटा गया। जब 1878 में ये चीज़ें आती हैं तो वनों को, जंगलों को तीन भागों में बांटा गया। कौन कौन से थे? तो आरक्षित वन, संरक्षित वन और ग्रामीण वन। आरक्षित वन कौन? जो रिजर्व नहीं थे, और संरक्षित वन कौन? जो रिजर्व थे। ग्रामीण वन कौन? जो जंगल, घर, गांव के आसपास में जो रहे वो ग्रामीण वन के तौर पे जाने गए, ठीक है। तो यहाँ पे जो आरक्षित वन थे उसका पूरी तरह से अधिकार किसके पास चला जाता है? अंग्रेजों के पास चला जाता है। जो संरक्षित वन थे उसका अधिकार किसके पास रहता है? तो सरकारों के पास होता है, जिसपे कोई भी ग्रामीण क्षेत्र का कोई भी जनजाति जो उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता, उसके अंदर में वहां पे आ नहीं सकता, इंटरफेयर नहीं कर सकता, यहाँ पे इसकी बात की जाती है। और ग्रामीण वन कौन से? जो गांव के आसपास में जो, जो भूमि थी उसको ग्रामीण वन के तौर पे देखा गया। यहाँ पे इसके विनाशकारी परिणाम देखने के लिए मिलते हैं। खाना बदोश तथा चारगाह समुदाय क्या होते हैं कि घर बेघर हो जाते हैं। खाना बदोश समुदाय क्या थे? एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, एक जंगल से दूसरी जगह जंगल जाते थे, ठीक है। चारगाह क्या होते थे? चारे की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। पर जैसे ही बंगल जंगल पूरी तरह सरकार के अधीन हुआ, जो बंजर जमीन थी वो सरकार के अधीन हुई, तो उसके बाद ये सारे क्या होते हैं, हट जाते हैं। मतलब यहाँ से इनके ऊपर परिणाम इसका देखने के लिए मिलता है, बैड इंपैक्ट देखने के लिए मिलता है। जो झूम कृषि होती थी वो लगभग बंद होना शुरू हो गई। कृषि तथा वन उत्पादन में कमी आती है, ठीक है। वन पर जो निर्भरता होती है समुदाय के जीवन को प्रभावित करती है। जो समुदाय वन जंगल पे ही निर्भर थी उसके जनजीवन को प्रभावित करती है। दंड प्रक्रिया का प्रावधान किया गया। जो जंगलों में रहने वाले लोग थे, ठीक है, उनके लिए दंड प्रक्रिया का प्रावधान दिया गया। रीज़न क्या था कि जंगलों में रहने वाले लोग नहीं चाहते थे कि उनके जंगलों का कुछ हो, ठीक है, और सरकार ने जंगलों को लेकर अधिनियम बना दिया। उसके बाद दोनों के बीच में भिड़ंत होती थी, तो उसके कारण से उनको दंड का प्रावधान भी रखा गया कि इनको दंड भी सजा भी मिल सकता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले हम Question paper की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये वाला Question paper खत्म हो जाता है। अगले Question paper की अगर मैं बात करूँ तो आपका जो अगला Question paper है ये हैगा दिसंबर 2016 का, जिसके अंदर में अगर मैं बात करूं कि इस Question paper के अंदर में पढ़ना क्या है, तो Question paper का सबसे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करते हैं। दिसंबर 2016 का Question paper है, MA History MHI 06 आपका सब्जेक्ट कोड हो गया। बुक का नाम हो गया भारत की सामाजिक संरचनाओं तथा होता हुआ विकास, किस तरह से विकास हो रहा है उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। टाइम पीरियड टोटल तीन घंटे का, अधिकतम अंक सौ नंबर का, 500 वर्ड के अंदर में करना है, पांच क्वेश्चन ही करने हैं। लास्ट सेम टाइम दो सेगमेंट में बटा हुआ है, एक सेगमेंट से दो, एक सेगमेंट से तीन क्वेश्चन करने हैं। ठीक है, चलिए हम अपना फटाफट Question paper को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन आता है, प्राचीन भारत के सामाजिक इतिहास के निर्माण में साहित्यिक स्रोतों की किस प्रकार से भूमिका रही। ठीक है, साहित्यिक स्रोत होते क्या हैं? साहित्यिक स्रोत को अगर आपके दिमाग में डालना है, देखो किसी भी टॉपिक के बारे में जब हम स्टडी करते हैं हिस्ट्री के अंदर में, तो दो प्रकार के स्रोत होते हैं। कौन कौन से स्रोत होते हैं? तो पहला होता है साहित्यिक स्रोत, साहित्यिक स्रोत, साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत के अंदर में क्या आता है कि जो भी किताब है, जो भी ग्रंथ है, जो भी आ, किसी तरह की सामग्री है, लिखन लिखित में कोई भी सामग्री है, उसको साहित्यिक स्रोत कहते हैं। दूसरा आता है पुरातात्विक स्रोत, पुरातात्विक, ठीक है, साहित्यिक और पुरातात्विक। तो साहित्यिक मतलब जो भी किताब किताब के आधार पर जो भी साक्ष्य मिल रहे, जो प्रमाण मिल रहे, वो साहित्यिक स्रोत हुआ। और पुरातात्विक मतलब क्या, जो मित्र भांड, किसी तरह के बर्तन, किसी के मन के, किसी के समाधान, ठीक है, तो वो सारे साक्ष्य क्या होते हैं, पुरातात्विक स्रोत के अंदर में आते हैं। अभी हमें बात करना है भारत के प्राचीन इतिहास के बारे में साहित्यिक स्रोत के आधार पर। तो साहित्यिक स्रोत कौन कौन से होते हैं? तो जो भी वेद हैं, जो भी पुराण हैं, जो भी वेद हो गए, पुराण हो गए, वो सारे साहित्यिक स्रोत के अंदर में आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे एक एक करके हम फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला आता था वेद। वेद में कौन कौन से होते हैं? तो चार प्रमुख वेद होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इनके थ्रू हमारे प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, जो ये प्रमुख तौर पे चार वेद आते हैं। दूसरा अगर मैं बात करूं, यहाँ पे पहला हो गया, दूसरा आ जाता है यहाँ पे, दूसरा आ जाता है ब्राह्मण। ठीक है, जो ब्राह्मण थे, ब्राह्मणों द्वारा भी कई सारे के वेद लिखे गए। ठीक है, ब्राह्मणों के द्वारा भी वेद लिखे गए, कई तरह ग्रंथ लिखे गए, जैसे वैदिक मंत्र किसके द्वारा वैदिक मंत्रों का बनाया गया? ब्राह्मणों के द्वारा बनाया गया। आपने शिव रुद्र तांडव सुना होगा, ठीक है, तो वो किसके द्वारा बनाया गया था? रावण के द्वारा बनाया गया था। रावण भी एक ब्राह्मण था, ठीक है, उसके द्वारा बनाया गया था। तो वैदिक मंत्र जो भी थे, ठीक है, संहिता थी, जो भी कानून संहिता लिखे गए, खंग लिखे गए, गड्ढ लिखे, टीकाएं लिखी गई, वो किसके द्वारा लिखी गई? ब्राह्मणों के द्वारा लिखी गई। तो ब्राह्मणों का भी यहाँ पे साहित्यिक स्रोत के अंदर में योगदान देखा जाता है। तीसरा यहाँ पे आता है उपनिषद। ठीक है, उपनिषद क्या होता है? अलग अलग तरह के ना जो किताबें लिखी गई, जो ग्रंथ लिखे गए ना, उपनिषद लिखे गए, ठीक है, जिनका रोल समाज के अंदर में बहुत परिवर्तनशील माना गया, तो उपनिषद से भी हमें चीजें पता चलती है। उपनिषद में कौन कौन से आते हैं? तो बृह उपनिषद और छंदोदक करके एक दूसरा उपनिषद आ जाता है। ठीक है, चौथा चीज यहाँ पे देखोगे, चौथा साहित्यिक स्रोत के अंदर में आता है वेदांग। ठीक है, वेदांग क्या होता है? तो अलग अलग तरह से वेद जिनके अंदर में आर्थिक सामाजिक अवस्थाओं का ज्ञान हो उसको वेदांग कहा जाता है। जिसमें आर्थिक सामाजिक संरचनाओं का ज्ञान हो, ठीक है, अवस्थाओं का ज्ञान हो, उसको वेदांग के तौर पे देखा गया। कई तरह के वेदों का ज्ञान, एक तरह से वेद वेदों को सम्मिलित किया गया हो जिसके अंदर में। पांचवा यहाँ पे आ जाता है रामायण, ठीक है, रामायण भी है, ठीक है, जो एक साहित्यिक स्रोत में भारत की जानकारी देता है। छठा यहाँ पे आता है महाभारत, जो भी भारत की जानकारी वो भी देता है, ठीक है। सातवां यहाँ पे पॉइंट आ जाता है पुराण, ठीक है, यहाँ पे टोटल अठारह तरह के पुराण होते हैं। कौन कौन से तरह के पुराण होते हैं, ये आप एक पीछे मैंने एक वीडियो करवाया था mhi 06 का, जिसके अंदर में टोटल मैंने अठारह पुराणों के नाम बताए थे, तो आप वहां से उसको देख सकते हो। तो टोटल अठारह पुराण आ जाते हैं। पुराणों के थ्रू भी हमें पता चलता है उनके इतिहास के बारे में। साथ साथ में यहाँ पे आठवां जाता है स्मृतियाँ। कई तरह की स्मृतियाँ जैसे मनुस्मृति, विष्णु स्मृति, ज्ञान यज्ञ वल्लभ, नारद स्मृति, ठीक है। तो इनके थ्रू भी यज्ञ वल्लभ के अंदर में जो भी यज्ञ की विधि है, कितने तरह से यज्ञ होते हैं, कौन कौन से यज्ञ होते हैं, उनके बारे में यज्ञ वल्लभ के अंदर में बताया गया है। मनुस्मृति के अंदर में किस तरह से आ, सजा है, किस तरह से कानून है, किस तरह से जाति व्यवस्था है, ठीक है, किस तरह से मानव व्यवस्था है, मानव की संरचना व्यवस्था किस प्रकार की, उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये स्मृतियाँ आ जाती हैं, ठीक है। अब ब्राह्मण ग्रंथ भी कई तरह से हैं। अब ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन से होते हैं जो ब्राह्मण द्वारा नहीं लिखे गए, जैसे मान लो जैन धर्म के ग्रंथ जो होते हैं, बौद्ध धर्म के जो ग्रंथ थे, उनके थ्रू भी हमें भारत के प्राचीन समाज की इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो ये स्रोत के तौर पर हम इनको डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कि आपके विचार से प्राचीन भारतीय समाज की प्रकृति समतावादी थी या नहीं थी। समतावादी मतलब क्या होता है कि मतलब समांतर, ठीक है, ऐसा ना हो कि भेदभाव वाली, मतलब इक्वल वाली थी क्या, समानता वाली थी क्या, समतावादी थी क्या, इसके बारे में बात करते हैं। मतलब जो ग्रुप है, दो अलग अलग समुदाय को एक साथ लेकर चलने वाली प्रकृति थी, नेचर था, उसके बारे में यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं। अपने उत्तर से पुष्टि कीजिए, कुछ उदाहरण भी दीजिए, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा रफ करते हैं। दोस्तों मैं बार बार यही बोलूँगा कि ये वीडियो थोड़ा बड़ा बनने वाला है। रीज़न ये है कि चैप्टर जो है बहुत लेंथी होते हैं Ma History के, ठीक है, और गारंटी में ये दे सकता हूँ कि अगर आप वीडियो को सही से देख रहे हो, उसको यूजफुल तरीके से, जो भी तरीका है पढ़ने का सही तरीके से अगर आप उसको करते हो तो बहुत अच्छे नंबर गेन कर सकते हो। ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट आपका syllabus कवर हो जाएगा। बट आप सभी से रिक्वेस्ट यही है कि अगर आप हमारे वीडियो से आपको बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है, तो आप हमारे चैनल The e nub को जो जरूर जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। इसका सब्सक्रिप्शन है ट्वेंटी नाइन रुपये का सब्सक्रिप्शन आता है। अगर आप थैंकफुल है हमारे लिए, अगर आपको लगता है कि वीडियो वैल्यूबल है, ठीक है, तो आप थैंकफुल भी कर सकते हो। नॉर्मली मैं अभी बताऊं तो नॉन स्टॉप वीडियो बना रहा हूँ, मुझे क्योंकि आदत नहीं है कि काट काट के अलग अलग सेगमेंट में वीडियो बनाया जाए, ठीक है। तो मैं ट्राई करता हूँ कि जितनी बड़ी वीडियो हो एक ही सेगमेंट में बने, एक ही बार में बने, तो दो ढाई घंटे की वीडियो बन जाती है, डेढ़ घंटे की, दो घंटे की वीडियो बनती है। नॉन स्टॉप बोलना होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो चीज़ें आपके लिए की जा रही है, तो आप उसके हिसाब से जब हमें रिस्पॉन्स मिलता है तब मज़ा आता है, ठीक है। उसके हिसाब से जब व्यूज़ आते हैं, उसके हिसाब से जब बच्चे रिस्पॉन्स करते हैं, उस पर कमेंट आते हैं, अपने डाउट रखते हैं, ठीक है, तो लगता है कि हाँ इस वीडियो से किसी को बेनिफिट हुआ, इस वीडियो का किसी के लिए वैल्यूबल था, वो फिर मज़ा आता है पढ़ाने में भी, और आ-, आपको भी पढ़ने में मज़ा आएगा और मुझे भी पढ़ाने में मज़ा आएगा।
चलिए दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। भारतीय समाज की समतावादी प्रकृति क्या थी उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करूँ तो भारतीय समाज किस प्रकार का था, प्रारंभिक समाज की बात करें, प्राचीन समाज की बात करें तो शिकारी संग्रहक समाज के तौर पे देखा जाता है। शिकारी कौन सा, जो शिकार करता हो, संग्रहक कौन सा, जो सं, जो इकट्ठा करता हो, फल कंदमूल के फल इकट्ठा कर लिया, ठीक है, और शिकारी जो शिकार करके अपना जीवन यापन कर रहा है। तो इस तरह का समाज था हमारा भारत का मूल समाज तौर पर यह देखा जाता है। सामाजिक जो संगठन थी वो टोली के आधार पर बटी होती थी। टोली मतलब क्या, छोटे छोटे ग्रुप्स में बटे रहते थे, वो ग्रुप्स में जाते थे शिकार करने के लिए, ठीक, ग्रुप्स में जाते थे संग्रहण करने के लिए, तो टोली के आधार पर बटे होते थे। एक टोली के अंदर में 20 से 25 लोगों का समुदाय होता था। ये समतावादी, समतावादी मतलब क्या, सबको साथ लेकर चलने का एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं। अगर अलग अलग होते तो मैं अलग जा रहा हूं, वो अलग जा रहा है, एक एक बंदा अलग अलग है, ठीक है, अलग अलग घूमते तो कब के मार मूर के खत्म कर देते जानवर सब या फिर कोई और, ठीक है। तो समतावादी आधार के अंदर में क्या हुआ, टोली आधारित व्यवस्था बटी होती थी। टोली आधारित मतलब क्या, छोटे छोटे टोलियों में बटे होते थे और एक टोली दूसरी टोली से ज़्यादा दूर नहीं जाती थी, एक ही जगह पे आसपास में ही रहकर वो शिकार करते थे, संग्रहण करते थे, ठीक है। एक टोली के अंदर में 20 से 25 लोगों का सदस्य सदस्य हुआ करते थे। रसद के कार्य टोली द्वारा किया जाता था। रसद मतलब क्या होता है, खरोची। जैसे मान लो कोई जानवर ने बड़े जान बड़े जानवर ने किसी जानवर का शिकार किया है तो उसका खरोचनी करना, उसको इकट्ठा करना, माल वाल को लाना, ठीक है, मांस वास को रखना, ठीक है, मांस वास को खुरचना, वो रसद का कार्य क्या होता था, टोली द्वारा करा जाता था। टोली की एक सीमा होती थी, सीमा के अंदर में कार्य किया जाता था। ये नहीं होता था कि भैया आज तो शिकार मिला नहीं, चलो घूमते घूमते पाकिस्तान घूम कर आ जाते हैं। एक मैं जेठालाल का कुछ समय वीडियो देख रहा था, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, बंदा ऊँट पे बैठा होता है, बैठे बैठे जब उसका आंख खुलता है तो देखता है कि वो पाकिस्तान में पहुंच गया। मजाक है, मतलब वो पाकिस्तान में, इंडिया से पाकिस्तान सीधा पहुंच रहा है वो। तो ये चीज़ें देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पे मतलब एक सीमा के आधार पर एक बाउंड्री होती थी, किसी बाउंड्री के अंदर में आपको रहना है, ठीक है। ये क्या करते थे, टोली के अंदर में सीमा के आधार पर कार्य किया जाता था, जैसे इकट्ठा करना, आ, सीमा के आधार पर कार्य किया जाता था। और जैसे इकट्ठा करने का काम हो गया, मछली मारने का काम हो गया, रसद का काम हो गया, ये छोटे छोटे शिकार के लिए उपयोग में लाए जाने वाले ये छोटे छोटे टोली के अंदर में कार्य किए जाते थे। बिना टोली के भी कार्य कर लेते थे, ठीक है। इकट्ठा करने का काम हो गया, रसद का काम हो गया, मछली मारने का काम हो गया, टोली पर छोटी छोटी टोलियों का निर्माण करके इन कार्यों को कंप्लीट किया जाता था, ठीक है। और कई परिवारों में बटे होते थे। कई बार क्या होता था, टोलियों के अंदर में सिर्फ परिवार के ही लोगों को शामिल किया जाता था, जो परिवार होता था उसी को इन टोलियों के अंदर में रखा जाता था। विभिन्न टोली के अंदर में पुरुषों की संख्या अलग अलग होती थी, कुछ टोलियों के अंदर में महिलाओं की संख्या अलग होती थी, कुछ टोलियों के अंदर में पुरुषों की संख्या अलग होती थी। तो अलग अलग टोलियों के अंदर में अलग अलग संख्याओं के अंदर में लोग देखने के लिए मिलते हैं। जो समूह होते थे शिकार और पृथक करने के लिए आधार पर बटे होते थे, जैसे हर एक टोली के अंदर में शिकारी होगा, संग्रहक होगा, ऐसे उसके आधार पर बटे होते थे, ठीक है। इसके बाद में आप बात करो तो शिकार और संग्रहण समाज की जो पूर्णता थी, जो जंगली पेड़ पौधों के ऊपर आधारित होते थे, जैसे अब शिकार संग्रहण वाला जो समाज नहीं हो पेड़ पौधों पर आधारित है, ठीक है, जानवरों के निर्भरता पर आधारित होते थे। जो पूरा ये समाज था, आरंभिक समाज, वो अपना जीवन व्यापन के लिए किस पर आधारित होगा? आज के समय में क्या है जीवन व्यापन का तरीका, अगर मैं नौकरी करने जाऊंगा तब मैं खाना खाऊंगा, ठीक है, कमा के लाऊंगा, वहाँ से सैलरी मिलेगी तो खाऊंगा। अगर मैं अपने बॉस को, ठीक है, जहाँ पे मैं काम करता हूँ, अगर मैं अपने बॉस को अच्छा काम करके दूंगा, ठीक है, उनका जो बेच रहे हैं, अगर कोई सामान को बेच रहे हैं, अगर वो बिक जाता है, ठीक है, तो उसके बाद उनको खाना मिलेगा, उनको खाना मिलेगा तो मुझे मिलेगा, मुझे मिलेगा तो मेरे घर वाले खाएंगे, ये चीज़ें रहती हैं। पर वहाँ पे ये देखा गया कि उनकी जो निर्भरता थी किसके ऊपर आधारित थी, तो पूर्णतः जंगली पेड़ पौधों पर आधारित थी कि भैया जंगली पेड़ पौधों में घास फूल फल फूल जो आएंगे उसके आधार पर खाएंगे। जो जानवर होते थे उनके ऊपर आधारित थी। ये जो जानवरों के अंदर में क्या करते थे, छोटे जानवरों का आरंभिक प्रारंभ में शिकार करते थे, बड़े जानवरों से दूर रहते थे, छोटे जानवरों का शिकार क्या करते थे। महिलाओं द्वारा पेड़ पौधों का खाद्य सामग्री का इकट्ठा किया जाता था, जो खाद्य सामग्री इकट्ठा करना, पेड़ पौधों पर चढ़ना, वो महिलाओं के काम रहते थे। साथ साथ में यहाँ पे मैं बात करूँ तो संग्रहक शिकारी समुदायों का काम होता था। जो संग्रहक होता था वो मतलब दो अलग अलग समुदाय में बटे होते थे, संग्रहक वाले इकट्ठे अलग होते थे, शिकारी वाले अलग होते थे। यहाँ पे ये भी हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे जो प्राचीन भारतीय समाज है उसकी प्रकृति समतावादी थी या नहीं वो बता सकते हो। समतावादी मतलब क्या, इक्वल समानता हो दोनों के बीच में, ठीक है, पैरेलल हो, इसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हमारा आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड, पूर्व पाषाण तथा पाषाणकालीन समाजों की सामाजिक संरचनाओं पर एक तुलनात्मक टिप्पणी दीजिए। अब यहाँ पे कंपैरिजन करना है पूर्व पाषाण काल के बारे में और पाषाणकालीन समाज के बारे में। अब देखो, पूर्व पाषाण काल हो या पूरा पाषाण काल हो, दोनों का मतलब सेम होता है। इसके बारे में अगर बात करोगे तो पूरा पाषाण काल, ठीक है, पूरा पाषाण काल का जो पूरा टाइम पीरियड है अगर हम देखें तो 20 लाख वर्ष से लेकर 10,000 वर्ष तक का पूरा टाइम पीरियड चलता है, ठीक है। इसके अंदर में पुराने पत्थरों का उपयोग करके औजार अलग अलग तरह की चीज़ें के, जिसके कारण से पूरा मतलब पुराने और पाषाण मतलब पत्थर, पुराने पत्थरों का उपयोग किया जाने वाला काल, जहाँ पे पुराने पत्थरों का उपयोग किया गया उसे पूरा पाषाण काल कहते हैं, ठीक है। तो इसका टाइम पीरियड क्या रहा, 20 लाख से 10,000 साल तक का टाइम पीरियड रहा। पुराने पत्थरों के उपयोग से ही औजार बनाए जाते थे, ठीक है, और इसकी बनाने की तकनीक अलग रहा करती थी, ठीक है। पूर्व जो पूर्व था, पूर्व जो कह लो या ऊपरी पाषाण कह लो, पूर्व पाषाण कह लो या ऊपरी पाषाण कह लो, उसके अंदर में क्या उसका टाइम पीरियड देखोगे तो 19 लाख वर्ष पहले का माना जाता है, ठीक है, 19 लाख वर्ष पहले का माना जाता है। पूर्व पाषाण काल हो गया। उसके बाद आता है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल का टाइम पीरियड हैगा अस्सी हज़ार से चालीस हज़ार के आसपास का बीच का यहाँ पे टाइम पीरियड देखा जाता है। उत्तर पूरा पाषाण के काल के अंदर में चालीस हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच का टाइम पीरियड उत्तर पूरा पाषाण के अंदर में आ जाता है। सबसे पहले आता है पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण के अंदर में ऊपरी पूरा पाषाण काल, उसके बाद मध्य पूरा पाषाण काल और तीसरा उत्तर पूरा पाषाण काल, ये तीन पार्टों में यहाँ पे बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूर्व पूरा पाषाण काल के अंदर में देखोगे तो भारी औजारों का उपयोग किया जाने लगा, ठीक है, गणासे कुल्हाड़ी का उपयोग किया जाने लगा। ज़्यादातर औजार बड़े बड़े बनाए जाते थे पूर्व पूरा पाषाण काल के अंदर में। मध्य पूरा पाषाण काल की अगर बात करोगे तो फल के शुल्क और फलक वाले औजार बनाए जाते थे, फलक वाले, ठीक है, जो धारदार फलक वाले औजार होते थे।
धारदार औजारों का उपयोग शुरू हो चुका था। छीलने काटने के लिए अलग अलग तरह के औजारों का उपयोग किया जाता था। अगर उत्तर पुरापाषाण काल की बात करोगे तो ब्लेड तकनीक का उपयोग किया जाने लगा था, ठीक है। ब्लेड तकनीक के आधार पर औजारों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। और जेसफ जे जे जेफर जैसी जो वस्तुएं होती थी उनका उपयोग औजार बनाने के लिए किया जाने लगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है, समझ में आता है। हमारा चौथा क्वेश्चन है, जाति की प्रचुरत्व से आप क्या समझते हैं, मतलब जाति का उद्भव किस प्रकार से हुआ, जाति व्यवस्था का उद्भव किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। आपके विचार से प्रारंभिक मध्यकालीन भारत में प्रमुख विशेषताओं अनेक नवीनतम जातियों का उदय था या नहीं, इसके बारे में हमें डिफाइन करना है। अब देखो, अगर आप बात करोगे ना जाति प्राचुर्भाव के बारे में कि किस तरह से उनका उद्भव हुआ, जाति व्यवस्था का किस प्रकार से उद्भव हुआ, तो सबसे पहले हम बात करते हैं नवीन राजवंशों के बारे में, ठीक है, नवीन जातियों के बारे में उद्भव कैसे हुआ। अब देखो, राजा साहब का उद्भव किस प्रकार से हुआ, तो ये नहीं था कि वो पैदा हुए तो राजा बन गए, ऐसा नहीं था। आप देखोगे आपकी क्लास के अंदर में एक नॉर्मल क्लास है, वहाँ पे किसी भी जाति व्यवस्था को भूल जाओ, कई सारे बच्चे क्या होंगे जिसके अंदर में क्वालिटी होगी लीडरशिप की, ठीक है, वो लीडरशिप जैसी क्वालिटी, मतलब वो स्ट्रांग होगा, डिसीजन पे पावर होगा उसके पास, ठीक है, एकदम क्लियर माइंड होगा, ठीक है, बेझिझक वो ले सकते हैं, काम माइंड से वो काम कर सकता है, तो वो क्या होगा, एम एस धोनी जैसा उसके पास एकदम लीडर लीडरशिप जैसी क्वालिटी देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। तो वो हमें यहाँ पे दिखता है। तो नवीन राजवंशों का उदय हुआ, ठीक है, नवीन राजवंशों का उदय किस प्रकार से होता है, तो अलग अलग विकास कार्यों के थ्रू, किसी तरह से आगे बढ़कर काम करना, लंबे व्यापारिक मार्गों का उपजाऊ घाटियों के थ्रू, मतलब अलग अलग तरह से, जैसे कोई विकसित व्यक्ति है, ठीक है, एक क्लास के अंदर में जो टॉपर है हम उसी को अक्सर मॉनिटर मानते हैं कि बंदे मॉनिटर बनेगा, ठीक है, टॉपर है, ये बंदा तेज है, ये बनेगा मॉनिटर। या फिर जो बहुत शरारती है, भैया शरारती है, ये बनेगा, कुछ चीज़ें ऐसे हम देखते हैं, ठीक है। तो उसके आधार पर जैसे जैसे लोगों ने अपना कार्य चुना, ठीक है, कार्य का जैसे जैसे विकास हुआ, उसके आधार पर नवीन राजवंशों का उदय देखने के लिए मिला, ठीक है। फिर नवीन राजवंशों का उदय मिला तो नवीन मध्यकालीन समाज का भी उदय देखने के लिए मिलता है। जैसे अब देखो, कुछ वर्ग थे वो उनका रहन सहन क्या था, शासक वर्गों के तौर पे था, तो राजवंशों के तौर पे देखे जाने लगे और धीरे धीरे उनका राजवंश बनना चला गया, मतलब वो उनका रूलिंग करने की कैपेसिटी अच्छी थी तो रूल करने लगे लोगों के ऊपर में। वहीं पर दूसरा जो था वर्ग, वो खाना बदोश से कृषक की जिंदगी की ओर आने लगे। कृषक क्या हुआ, खाना बदोश मतलब एक जगह से दूसरी जगह भैया घूमो फिरो, जानवरों को पालो पोसो, और कृषक एक जगह रुक कर खेती बाड़ी करो। तो धीरे धीरे कृषक की ओर आने लगे। शिकारी जन जग जग शिकारी मतलब जो थे वो भी कृषक की ओर परिवर्तित होने लगे। खाना बदोश जो थे एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे वो भी कृषक की जीवन व्यतीत करने लगे, ठीक है। इसी प्रकार से क्या हुआ, दो वर्ग का निर्माण हो गया, कृषक वर्ग और राजा का वर्ग। राजा का निर्माण हुआ, राजा कहने क्या किया भैया उसको ज्ञान वान भी चाहिए, तो उसने एक वर्ग दूसरे वर्ग का निर्माण किया। देखा कि समाज के अंदर में सबसे तेज बंदा कौन है, तो ब्राह्मण भाई, तो ब्राह्मण का निर्माण कर दिया। उसके बाद में राजा सोचा यार सारा काम मैं ही संभालूंगा क्या, व्यापार व्यापार मैं ही करूंगा क्या, टैक्स भी मैं ही कमा के ला के दूंगा। तो ये चीज़ें जैसे ही राजा ने सोचा, उसके बाद में क्या हुआ कि राजा ने जितना ही सोचा उसके बाद यहाँ पे इन चीज़ों का निर्माण किया गया। दोस्तों सॉरी, यहाँ पे स्क्रीन पर यह आ गया है, ठीक है, अब ये हटेगा कैसे I don't know, ठीक है, थोड़ा सा हट जाए भगवान जल्दी से, इसको कहते हैं किस्मत दोस्तों, बेकार किस्मत। हाँ हट गया, थैंक यू सो मच। तो ये हट गया और यहाँ पे ये चीज़ें भी आ गई हैं, चलो हट गया दोबारा से, thank you so much. Normally दोस्तों मैं यूज़ टू नहीं हूँ ज़्यादा इस तरह की टेक्नोलॉजी का यूज़ करने के लिए, तो थोड़ी सी गड़बड़ होती है। वापस से आते हैं अपने टॉपिक पे। देखो क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहा है कि जातियों का उद्भव किस प्रकार से हुआ था। उद्भव का देखो स्ट्रक्चर, सबसे पहले एक क्लास के अंदर में चालीस बच्चे हैं, चालीस में से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो लीडरशिप क्वालिटी है जिनके अंदर में, फॉर एग्जांपल से समझा रहा हूँ, यहाँ पे बुक का कुछ यूज़ नहीं कर रहा, लीडरशिप क्वालिटी है, तो उसने अपने लीडरशिप को देखते हुए उसने चुना कि भैया मैं कौन कौन बनूंगा, किंग बनूंगा, राजा बनूंगा। उसने अपने आप को राजा घोषित कर दिया। कुछ व्यक्ति थे उनके पास ऑप्शन था कि उनके पास ये है, वो चीज़ें हैं, ये चीज़ें हैं। तो जो आरंभिक काल का जो रहन सहन था प्राचीन काल का, ठीक है, क्योंकि किस टाइम पीरियड की बात करें तो मध्यकालीन भारत की बात कर रहे हैं, तो उस समय पे लोग जो शिकारी संग्रहण की ज़िंदगी जीते थे, ठीक है, खाना बदोशों की ज़िंदगी जीते थे, वो धीरे धीरे कृषक की ओर परिवर्तित होने लगे, पशुपालक से कृषक की ओर आने लगे। कृषक की ओर आने का मतलब क्या हुआ, उनका एक स्थायी निवास बना, ठीक है, वो एक जगह रहकर निवास करने लगे, पशुओं को पालने लगे एक जगह रहकर, ठीक है, साथ साथ में कृषि कार्य में इन्वॉल्व हो गए, तो वो कृषक की ज़िंदगी जब व्यतीत करने लगे। तो दो वर्ग आ गया, एक जिसने अपने आप को राजा के तौर पर इस्टेब्लिश कर लिया, दूसरा वर्ग जिसने अपने आप को किसान के तौर पर इस्टेब्लिश कर लिया। वहीं पर क्लास में जो सबसे तेज़ बंदा था, ठीक है, जो एकदम चश्मा वश्मा लगा कर आता था, बहुत तेज़ बंदा था, तो राजा ने उसको ब्राह्मण के तौर पर अपॉइंट कर दिया कि भैया देख तू तो बहुत तेज़ है, तू मेरे से ऊपर बैठ जा, तू ब्राह्मण के तौर पर मेरे हेड बन जा, ठीक है। तो अब कुछ बच्चे थे जो बिजनेस माइंडेड थे, उनका बहुत तेज़ दिमाग चलता था व्यापार करने में, तो बोला राजा जैसी तो क्वालिटी है नहीं भैया कि मैं राज कर सकूं, पर मेरा बिजनेस जैसा क्वालिटी है, मैं बिजनेस कर सकता हूँ। तो उसको तीसरे वर्ग के तौर पर वैश्य बनाया गया, जो रेगुलेट कर सके, राज कर सके उसके लिए, ठीक है, जो व्यापार कर सके उसके लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं, ठीक है। ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया कि इस तरह से था। नॉर्मल अगर आप बुक में पढ़ोगे तो बुक के अंदर में क्या देखा है, नवीन राजवंशों का उदय, किस प्रकार से नए नए राजवंश बने, ठीक है, किसी क्षेत्र पर रूल किया जाने लगा। जैसे अब मैदानी इलाका है तो मैदानी इलाके के अंदर में जो स्ट्रॉन्ग पर्सन था वो धीरे धीरे पावर उसके हाथ में आते चली गई। तो इस तरह से राजा का निर्माण होता है। नवीन मध्यकालीन समाज का निर्माण किस तरह से बनता है, जो शिकारी से संग्रह की जिंदगी जीने लगे, शिकारी से संग्रह के बाद खाना बदोश की जिंदगी जैसे जैसे धीरे धीरे परिवर्तित हुआ, किसान के तौर पर आए। तो यहाँ पे क्या हुआ, समाज के अंदर में इस तरह से जाति व्यवस्था उद्भव हुआ, ठीक है। फिर वर्ण व्यवस्था की अगर हम बात करें, वर्ण व्यवस्था किस प्रकार से रहा, तो ब्राह्मण, ठीक है, ब्राह्मण के अंदर में पुजारी और विद्वानों को रखा गया, क्षत्रिय क्षत्रिय के अंदर में शासक और योद्धाओं को रखा गया, वैश्य के अंदर में व्यापारियों को और शूद्र के अंदर में किसानों को रखा गया, ठीक है। इसके बाद एक चौथा पांचवा वर्ग भी आता है जिसको हम अछूत कहते हैं, जिसके अंदर में चंडाल वंडाल जो होते थे तो उनको रखा जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से ये वर्ण व्यवस्था आधारित थी। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगर मैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करूं तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर में बात किया जाता है कि मध्यकालीन जो भारत है उसकी अर्थव्यवस्था किस प्रकार से सामाजिक संरचनाओं को प्रभावित करती है। ठीक है, मध्यकालीन भारत की अर्थव्यवस्था किस प्रकार से सामाजिक संरचनाओं को प्रभावित करती है। देखो तो मध्यकालीन भारत की अगर सामाजिक संरचनाओं की बात करोगे तो राजस्व निर्धारण सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है, जिसके अंदर में जाति के आधार पर राजस्व का निर्धारण किया जाता था। आपकी जाति क्या है उसके हिसाब से आपको टैक्स पे करने होते थे। जो रे रेयत होते थे, रियात होते थे, मतलब एक जाति, ठीक है, रेयत, ठीक है, रेयत होते थे, किसान होते थे, उनके ऊपर सबसे ज़्यादा सर्वोच्च कर लिया जाता था उनसे, सर्वोच्च मतलब कर के ऊपर सर्वोच्च मतलब राजस्व का सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी इनके ऊपर में होता था। ठीक है, उत्पादन का 50% भी इनको देना होता था, जो भी इन्होंने पैदावार किया उसका 50% लिया जाता था इन हिसाब से। पटेल, पटवारी, महाजन और पाही जैसे जो उपज होते थे, जो पटेल पटवारी ये सब आते थे, उनसे 40% उनके उपार्जन का लिया जाता था। ठीक है, राजपूतों से 25 से 30% टैक्स लिया जाता था, उपज जो भी उन्होंने उपज किया। चौधरी जो होते थे या कानून गंगो होते थे उनसे 25% लिया जाता था। तो मतलब क्या, जाति के आधार पर राजस्व का निर्धारण होता था। अगर आप रियत हो, मतलब क्या किसान इंसान जो खेती बाड़ी करते हो, रियतदारी का काम करते हो, आपको 50% देना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप पटेल, पटवारी, महाजन, पाही हो, मतलब जो जो तीसरा वर्ग था, मतलब मान लो चौथे वाले से लेंगे 50%, तीसरे वाले से लेंगे दो चालीस प्रतिशत, दूसरे वाले से लेंगे 25% और पहले वाले से लेंगे 25%, इस तरीके से ये बटा हुआ था। ठीक है, समझ में आता है। तो इनके आधार पर ये चीज़ें ली जाती थी। किसानों का जीवन निर्वाह का कारण क्या होता था, ऋण में डूबे लगने लगे। ठीक है, इतने ज़्यादा टैक्स उनके ऊपर बढ़ने लगा कि वो ऋण लेने लगे। साथ साथ में निम्न जातियाँ जो थी कृषि से वंचित कर दिया जाने लगा। जो निम्न जाति थी, छोटी जाति थी, उनको कृषि कार्य नहीं दिया जाने लगा, क्योंकि वो भूमिहीन हुआ करते थे, उनके पास ज़मीन का टुकड़ा नहीं होता था स्वयं का, तो उसके कारण से उनको किसी कृषि कार्य के लिए भी रखा नहीं जाता था। इरफान हबीब यहाँ पे ये भी कहते हैं कि कर व्यवस्था के कारण से शोषण मतलब भारी मात्रा में किया जाने लगा। जो कर व्यवस्था था उसमें शोषण का कार्य बनता है। ठीक है, और बहुपालिका जो बहुजातीय व्यवस्था के आधार पर समाज का निर्धारण किया जाने लगा, एक से ज़्यादा जाति के आधार पर समाज का निर्धारण हुआ। ठीक है, महाजन का कार्य बनियों द्वारा किया जाने लगा, जो बनिया होते थे उनके द्वारा। राजस्थान के अंदर में पंडितों के द्वारा भी, जो पंडित ब्राह्मण के द्वारा भी, ठीक है, वहाँ पे कर व्यवस्था का निर्धारण किया जाता था, कर व्यवस्था किया जाता था, राजस्व का निर्धारण किया जाता था, मतलब इकट्ठा किया जाता था, ये यहाँ पे देखा जाता है। मैक्स वेबर कहते हैं, यहाँ पे मैक्स वेबर एक इतिहासकार, वो कहते हैं कि जाति मुख्य बाधक तौर पे देखा जाता है यहाँ पे मध्यकाल के अंदर में। जो अगर आप अर्थव्यवस्था की सामाजिक संरचनाओं के विकास के बारे में बात करते हो तो यहाँ पे मैक्स वेबर के द्वारा कहा गया कि जो जातिगत व्यवस्था है, ठीक है, जो जाति है वो मुख्य बाधक है इसके विकास के अंदर में। ठीक है, व्यवसायिक गतिशीलता के अंदर में रुकावट के तौर पर जातिगत व्यवस्था को यहाँ पे मैक्स वेबर कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स समझ में आता है। अगर हम क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़े क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर में कहा जाता है कि मध्यकालीन भारत के अंदर में महिलाओं की स्थिति क्या थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप कह सकते हो दोस्तों। अगर हम मध्यकाल के अंदर में महिलाओं की स्थिति के बारे में बात करें तो इस बुक के अंदर में जब आप इस टॉपिक को पढ़ोगे तो आपको ये लगेगा कि टॉपिक के अंदर में ना एक तरफ झुकाव बहुत ज़्यादा है। ठीक है, मैं रियली कह रहा हूँ, क्यों? क्योंकि जब मैं इस टॉपिक को पढ़ रहा था आपके लिए, जब मैं Question paper तैयार कर रहा था, तो मैंने ये देखा कि इसके जो भी इतिहासकार है, जो भी जिन्होंने भी लिखा है, उन्होंने इस्लाम धर्म को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि ये इस्लाम धर्म था। उसके अंदर में बताया गया कि महिलाओं के कितने राइट्स थे। ठीक है, वहीं पर मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने गलत बोला है या गलत चीज़ें थी, पर वहीं पर जो हिंदू धर्म है उसके अंदर में ये बताया गया कि उनके पास राइट्स नहीं थे। ठीक है, उनके साथ चीज़ें ऐसी ऐसी होती थी। बट आज के समय के हिसाब से अगर मैं देखता हूँ थोड़ा सा आंख बंद करके कि क्या था, रियलिटी क्या था, तो मैं वहाँ पे ये देखता हूँ कि इस्लाम धर्म के अंदर में आज के समय में महिलाओं के पास उतने राइट्स नहीं है जितने हिंदू धर्म के अंदर में आज भी महिलाओं के पास राइट्स हैं। जबकि आज हम इक्कीसवीं शताब्दी में जी रहे हैं, दो हज़ार बाईस में जी रहे हैं तो भी, और आज से हम मध्यकालीन भारत की बात कर रहे हैं, तीसरी चौथी पाँचवीं सातवीं शताब्दी की हम बात कर रहे हैं, अठारहवीं शताब्दी की बात कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल। तो ये चीज़ें यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ जाता है महिलाओं की स्थिति के बारे में कि महिलाओं की स्थिति किस प्रकार की थी मध्यकालीन भारत के अंदर में। तो मध्यकालीन भारत के अंदर में बात करते हैं तो मुल्ला दाऊद करके हैं जिनका, जिन्होंने चंद चंदायन करके एक इन्होंने बुक लिखी थी थर्टीन सेवेंटी नाइन के अंदर में, जिसके अंदर में महिलाओं की स्वतंत्रता पर जोर दिया गया, उन्होंने ये बोला। ठीक है, कबीर के कई सारे जो बुक हैं, कई सारे जो उनके दोहे थे, कबीर के दोहे या फिर कबीर द्वारा जो भी प्रसंगों के बारे में बात किया गया, उसके अंदर में महिलाओं की पवित्रता पे जोर दिया गया। ठीक है, और उन्हें एक, एक ही पति रखा, पति हो उनके पास, इस बात पे जोर दिया गया। मतलब अगर कोई व्यक्ति, कोई महिला जिसने एक ही पति, जिसका एक ही पति है, कोई दूसरा विवाह नहीं किया या जो भी है, एक ही संबंध, एक ही के साथ संबंध है, तो उसको पवित्र है वो ऐसा माना गया, कबीर के थ्रू ये बोला गया। ठीक है, इस लेसन के अंदर में अगर आप पढ़ोगे, बीसवां लेसन है आपका, जिस लेसन का नाम है उत्तरी भारत में सामाजिक वर्ग। ठीक है, तो इसके अंदर में आपको एक तरफ झुकाव देखने के लिए मिलेगा, जिसके अंदर में इस्लाम धर्म बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। इस्लाम धर्म के अंदर में बताया गया है कि जितने भी इतिहासकार है इस्लाम के अंदर में, वो महिलाओं की स्वतंत्रता के ऊपर में जोर देते हैं, शिक्षाओं के ऊपर में जोर देते हैं, जबकि आज भी शिक्षाएँ पूरी तरह से इस्लाम धर्म के अंदर में नहीं मिलता है। मानसिक रूप से जो महिलाओं की है, जो पीड़ा मिलती है सबसे ज़्यादा इस्लाम धर्म के अंदर में देखने के लिए मिलती है। ठीक है, भारत की मैं बात नहीं कर रहा, कई सारी इस्लामिक कंट्री हैं, उसके अंदर में जो सबसे पिछड़ा वर्ग है वो इस्लाम धर्म ही माना जाता है। ठीक है, मतलब वहाँ के जो लोग हैं वो माने जाते हैं। ये नहीं कह रहा कि सारे बेकार हैं, पर बहुत ज़्यादातर जो कट्टरवाद है ना वो उसको पीछे खींचता है। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर देखी जाती है। पर हिंदू धर्म का यहाँ पर दिखाया गया कि उनको महिलाओं को दासी के तौर पे देखा जाता था, जबकि कई सारे जो राजा महाराजा होते थे वो अपनी रानियों को, अपनी वाइफों को अपने साथ में समान गद्दी पर बैठाते थे। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको खुद भी सेल्फ तरीके से सेल्फ स्टडी करना है, इस वाले क्वेश्चन को अच्छे से खुद पढ़ना है, रिसर्च करना है, देन आपको अच्छे से इस क्वेश्चन को आंसर मिलेगा, मज़ा आएगा आपको लिखने में। थोड़ा सा पढ़िएगा जिससे आपको पता चलेगा कि क्या है। अगर आपको भी ये फील हो कि एक तरफा झुकाव है राइटर का, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हाँ ये चीज़ ऐसा था, या फिर क्या पता मेरा ही थिंकिंग हो कि एक तरफ झुकाव है, आप रियलिटी में ना हो, तो आपको क्या फील होता है, क्या महसूस होता है, वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है आठवां क्वेश्चन, जिसमें हम बात करते हैं मध्यकालीन भारत के अंदर में सामाजिक वातावरण को प्रभावित करने वाले सूफी संतों की भूमिका। जो सूफी संत रहे उन्होंने किस प्रकार से मध्यकालीन भारत के अंदर में प्रभावित किया, मतलब किस प्रकार से भारत की जो वातावरण था उसको प्रभावित किया। देखो सूफी संतों की अगर हम बात करते हैं तो ठीक है, कुरान के आधार पर इस्लाम का प्रचार प्रसार किया जाता था सूफी संतों के द्वारा। कुरान को, ठीक है, कुरान के आधार पर, कुरान के आधार पर सूफी संतों को संत महात्मा के तौर पे देखा गया कि भैया ये क्या है, डिवोटीज हैं, संत महात्मा हैं, ये क्या करते हैं, इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करते हैं, ठीक है। इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार किस प्रकार से, लोगों को जागरूकता करते हैं, शिक्षा देते हैं, जागरूकता करते हैं, धर्म के प्रति जागरूक बनाते हैं, ये माना गया, ठीक है। लोगों को शिक्षित कर रहे हैं, जागरूक कर रहे हैं, ये माना गया। जो उनके मुरीद होते थे, जो उनके शिष्य होते थे, वो भी ये कार्य करते थे, धार्मिक प्रशिक्षण का कार्य करते थे। जो उनके मुरीद धार्मिक प्रशिक्षण का काम करते थे, वो धार्मिक अनुभव के आधार पर, ठीक है, न्याय करते थे, विकसित करते थे, समाज को विकसित करने का कार्य करते थे, ये बताया गया आपके बुक के अंदर में, ठीक है। जो सूफी संत होते थे उनकी राजनीतिक भूमिका भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन यहाँ पे ये बनेगा कि सूफी संतों की राजनीतिक भूमिका को बताइए। सूफी संतों को, ठीक है, जैसे सूफी संतों को एक राजनीतिक आधार पर बहुत ज़्यादा शक्ति प्राप्त थी, ठीक है। अगर किसी सूफी संत ने किसी व्यक्ति को बोल दिया कि तुम्हें राजा बनाया जाना चाहिए तो उसको राजा बनाया जाता था। खलीफाओं के बाद में, जो खलीफा होते थे ना, खलीफाओं के बाद में सूफी संतों के पास सबसे ज़्यादा अधिकार होते थे किसी भी व्यक्ति को लेकर, किसी भी टॉपिक को लेकर इस तरह के अधिकार होते थे। कई सारे जो सूफी संत थे उन्होंने घोषणा करी कि ये व्यक्ति राजा बनेगा। अगर सूफी संतों ने सपोर्ट किया तो समझो राजा बनेगा ही बनेगा, ठीक है। अभी एक हाल ही का इंसिडेंट मुझे याद आता है, ठीक है, एक ट्विटर पे लेडी है, ठीक है, महिला विंकी है, वो महिलाओं को महिलाओं को लेकर अधिकारों की बात करती हैं, ठीक है, मुझे उनका चीज़ याद नहीं है, स्वाति महिवाल करके नाम है, ठीक है। तो उन्होंने कुछ दिन पहले ट्वीट किया था, मैंने देखा था ट्विटर पे कि आ, संत जो हैं आपके गुरमीत राम रहीम इंसान करके, जो अभी जेल में थे रेप केस के अंदर में और मर्डर केस के अंदर में, उनको बेल मिली है, परोल पे वो बाहर है, ठीक है। तो उन्होंने उसके ऊपर सवाल उठाया कि क्यों बाहर है, कैसे बाहर है, ठीक है। और ये जब मैं उसके बारे में पढ़ा था संत राम रहीम इंसान के बारे में दो चार साल पहले जब उनको जेल हुई थी, दो ढाई तीन साल पहले, I don't know कब, तो ये देखने के लिए मिला कि नेता सब उनके जाके दरबार में मत्था टेकते थे। अगर उन्होंने बोल दिया कि ये नेता हमारा है, ये नेता को मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, वो बंदा जीत जाता था। एक वेब सीरीज आई हुई थी आश्रम करके, ठीक है, बॉबी देओल की आश्रम करके एक वेब सीरीज आई हुई थी। उसके अंदर में क्या होता है, नेताओं के आसपास बाबाओं का पूरा होता है, जितने भी नेता होते हैं बाबा के आसपास घूम रहा होता है पूरी राजनीति। अगर बाबा ने बोल दिया कि भैया ये नेता है, ये बंदा, इसको मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, तो वो नेता मुख्यमंत्री बन जाता है उस आश्रम वेब सीरीज के अंदर में। तो यहाँ पे सेम चीज़ सूफी संतों के साथ में भी था। अगर सूफी संतों ने सपोर्ट किया मतलब he is going to win, एवरी मैच ऐसा माना जाता था। ठीक है, समझ में आता है। तो राजनीतिक भागीदारी भी देखने के लिए मिलती है, शासन की विधेयता प्रदान करने की शक्ति भी सूफी संतों के पास होती थी। साहित्यिक लोकगीत के थ्रू प्रचार किया जाता था, गाने बजाने के थ्रू वो अपना धर्म का प्रचार प्रसार करते थे। सामाजिक भूमिका के अंदर में शिक्षित करने का कार्य करते थे, लोगों के अंदर में जागरूकता लाने का कार्य करते थे। ठीक है, धार्मिक शिक्षा का वो करते थे, इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करते थे, लोगों को जोड़ते थे अपने साथ में। ये सारी चीज़ें यहाँ पे सूफी संतों का आ जाता है दोस्तों। ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है, औपनिवेशिक काल में जाति किस प्रकार से नया रूप दिया गया, मतलब जो जाति व्यवस्था थी किस प्रकार से अलग हुआ। ठीक है, औपनिवेशिक काल के अंदर में क्या आप समझते हैं कि औपनिवेशिक काल में जाति व्यवस्था का स्वरूप एकल सजातीय था? यहाँ पे दो क्वेश्चन आते हैं, दूसरा वाला क्वेश्चन आपके लिए छोड़ूंगा, पहला वाला क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ। औपनिवेशिक काल में जो जाति किस प्रकार से नया रूप बना, किस प्रकार से नया रूप रहा जाति का। देखो, जाति व्यवस्था ये नहीं था कि औपनिवेशिक काल के अंदर में ही आया, भारत के अंदर में बहुत समय से चलता आ रहा था। ठीक है, भारत के अंदर में प्राचीन समय से ही मान लो जाति व्यवस्था थी। ठीक है, औपनिवेशिक काल के अंदर में इसको बढ़ा दिया गया। किस तरह से बढ़ा दिया गया? अंग्रेजों के द्वारा वो मतभेद पैदा गए बीच में, फूट डालो नीति करो वाली, शासन करो वाली नीति थी। ठीक है, कि फूट डालो और शासन करो वाली नीति थी, जिसके कारण से क्या हुआ, भारत की जाति व्यवस्था आगे बढ़ी। ठीक है, उन्होंने जैसे सती प्रथा पर रोक लगाई, कई जगह पे जैसे उन्होंने समानता की बात करी। ठीक है, तो उसके कारण से चीज़ें क्या हुई, जातिगत व्यवस्था के आधार पर धीरे धीरे खाई भी बनती गई, कई जगह पे उन्होंने अच्छा काम किया, कई जगह पे खराब काम किया, तो वो चीज़ें यहाँ पे दिखती हैं। तो जातिगत औपनिवेशिक काल में जाति किस प्रकार से थी, तो जाति मतलब वही सेम थी कि ब्राह्मण राजपूत ये, तो उनके कार्य के अंदर में भी अगर किसी व्यक्ति को अपॉइंट करें, किसी व्यक्ति को वो नौकरी दे रहे हैं, तो जातिगत व्यवस्था का भी उसमें रोल देखा जाने लगा। अगर मैं पहले से ही नौकरी कर रहा हूँ वहाँ पर, अगर मेरे पास कोई राइट है कि मैं किसी को अपॉइंट करूँ, तो मैं अपने जातिगत व्यवस्था के आधार पर ही उसको अपॉइंट करूँगा, ये देखा जाने लगा। और सेम चीज़ अंग्रेजों ने भी यहाँ पे फॉलो किया, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। ऐसे कुछ खास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नहीं, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा एक बार अपने बुक से पढ़िए, क्योंकि बहुत लेंथी इसके पूरा बुक के अंदर में एक क्वेश्चन था। ठीक है, तो अगर आप बुक से पढ़ोगे तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अगले Question paper की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट Question paper होगा अगला भी। अगला जो Question paper है आपका दिसंबर 2017 का Question paper हैगा। ठीक है, दिसंबर 2017 के Question paper के अंदर में अगर हम बात करें तो सेम Question paper है। Question paper का अगर इंट्रोडक्शन दूं, तीन घंटे का टाइम है, सौ नंबर का Question paper है, पांच क्वेश्चन को सॉल्व करना है और कम से कम 500 वर्ड के अंदर में आंसर देना है, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Question paper का रहता है टॉपिक। ठीक है, चलिए क्वेश्चन की बात करें तो पहला जो क्वेश्चन है आपका, हड़प्पा काल में सामाजिक संरचनाओं की चर्चा कीजिए, किस प्रकार के सामाजिक संरचना थे। तो इस क्वेश्चन को अभी मैंने जस्ट क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन जो था ना हमारे अपने आज के वीडियो का, उसके अंदर भी मैंने करवाया। तो आपको करना क्या है, तो जून 2016 के वीडियो में जाना है, वहाँ पर आपको इसका क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। ठीक है, मतलब अभी पीछे वीडियो करना है, वहाँ पर आप इसको आंसर देख सकते हो, समझ सकते हो। ठीक है, अब बार बार जाके मैं एक ही क्वेश्चन को अगर रिपीट कराऊंगा तो टाइम तो ज़्यादा लगेगा ना आपका। ठीक है, आपका भी टाइम बर्बाद होगा और मेरा तो बर्बाद हो ही रहा है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन है कि मध्यकाल में ठीक है, मध्य और उपमहाद्वीपीय उपमहाद्वीपीय भारत में बौद्ध धर्म के प्रसार प्रसार मतलब क्या प्रचार प्रसार, ठीक है, विभिन्न कारणों की कारणों के परीक्षण कीजिए। किस प्रकार से बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हुआ, ठीक है, कारण क्या थे प्रचार प्रसार करने के, अलग अलग तरीके क्या थे, उसके बारे में हमें बात करना है। अगर बौद्ध धर्म का अगर हम प्रारंभ करते हैं तो बौद्ध धर्म के निधन के बाद प्रचार का आरंभ होता है। जो गौतम बुद्ध थे उनकी जैसी मृत्यु होती है तो मृत्यु के बाद ही बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार शुरू हो जाता है। ठीक है, उज्जैनी जो था, उज्जैनी बौद्ध धर्म का महत्वपूर्ण केंद्र माना गया बौद्ध धर्म के लिए उज्जैनी। ठीक है, दूसरी संगति यहीं पर हुई थी उज्जैनी के अंदर में ही। ठीक है, मौर्य काल तथा उत्तर मौर्य काल के बाद बौद्ध धर्म सबसे ज्यादा लोकप्रिय हुआ। मौर्य काल, जैसे गौतम जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उन्होंने जैन धर्म को अपना लिया था। ठीक है, जैन धर्म अपनाया, पर मौर्य काल जैसे ही आगे बढ़ा तो जो चंद्रगुप्त मौर्य के जो आगे वंशज आए सम्राट अशोक, उन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया। बौद्ध धर्म को अपनाया और अपने जो बच्चा थे, उनके जो बच्चे थे, ठीक है, उनके लड़का लड़की, उन दोनों को उन्होंने प्रचार प्रसार के कार्य के लिए भेजा। उन्होंने कई तरह के स्तूप का निर्माण कराया, कई तरह के तोरण का निर्माण कराया, कई तरह के अभिलेख लिखे बौद्ध धर्म से रिलेटेड, कई तरह के ग्रंथों को संजोया गया बौद्ध धर्म के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ, बौद्ध धर्म का सबसे ज्यादा प्रचार प्रसार मौर्य काल के अंदर में देखा जाता है। उत्तर मौर्य काल तथा मौर्य काल के अंदर में इसका सबसे ज्यादा लोकप्रिय हुआ बौद्ध धर्म। ठीक है, यह बौद्ध धर्म का मजबूत गढ़ बनता चला गया। मौर्य काल का जो पूरा जो इलाका था मौर्य वंश का, वो गढ़ बनता चला गया बौद्ध धर्म का। ठीक है, साथ साथ के अंदर में यहाँ पे जैसे बोध गया है, मगध है, वो मगध के अंदर में जाओगे बौद्ध के कई सारे मंदिर देखने के लिए मिलेंगे। बोध गया के अंदर में जाओगे कई सारे मंदिर देखने के लिए मिलेंगे आपको बौद्ध धर्म के। ठीक है, बिहार के अंदर में कई सारे स्थल हैं जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। रीजन ये है कि उस वहीं पर मौर्य वंश का मेन राजधानी थी मगध, राजगीर, ये सारा सांची और कई तरह भरूत के केंद्र, भरूत जो सांची है और भरू भरूत है, प्रमुख केंद्रों के तौर पर उभरने लगे बौद्ध धर्म के। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग तरह की चीज़ों का निर्माण कराया जाने लगा। प्रमुख केंद्र के तौर पर तीर्थ तीर्थ स्थलों का सम्मान दिया जाने लगा। जो भी प्रमुख केंद्र थे उनको तीर्थ स्थल का सम्मान दिया जाने लगा। ठीक है, अनेक स्तूप बनाए गए अशोक के द्वारा। ठीक है, सम्राट अशोक के द्वारा स्तूपों का पुनरुद्धार किया गया, जो बने हुए थे, जो टूट गए थे, उनका दोबारा से बनाया गया। ठीक है, शुंग और कुषाण जो वंश थे उनके द्वारा भी गुप्त काल के अंदर में विभिन्न कार्य किए गए बौद्ध धर्म के अंदर में, जिसके अंदर में पत्थरों का अनावरण, पत्थर, कई तरह के पत्थरों का अनावरण किया गया, पत्थरों के वैदिक कार्य किए गए, पत्थरों के ऊपर में कई तरह के ग्रंथ लिखे गए, पत्थरों के द्वारा तोरण द्वार का निर्माण किया गया, बौद्ध की मूर्तियों का निर्माण किया गया। इसके थ्रू बौद्ध के उपदेशों का प्रचार प्रसार शुरू होता है। ठीक है, बौद्ध के बौद्ध के जो उपदेश थे उसके प्रचार प्रसार शुरू किया जाता है। अशोक ने अपने बच्चों को ही भेजा था बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए। अशोक द्वारा दक्षिण भारत के अंदर में धम्मदूत भेजे गए थे। धम्मदूत मतलब जो धर्म का प्रचार करें। ठीक है, उनके बच्चे भी थे जो श्रीलंका आए थे, नेपाल गए थे, अफगानिस्तान, भूटान, इन सब जगहों पे भी जाकर उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया था। ठीक है, तो धम्मदूत द्वारा भेजे गए, अशोक के द्वारा धम्मदूत भेजे गए थे। शिलालेखाओं, शिलालेख जो होते थे उनका निर्माण करवाया गया था बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए। चीनी जो यात्री आए थे हेवन शवांग करके, उन्होंने भी दक्षिण भारत की यात्रा करी और वो अपने यात्रा वृत्तांत के अंदर में बौद्ध धर्म का वर्णन किया, इसके बारे में हमें जिक्र मिलता है। ठीक है, समझ में आता है। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन जो होगा, जातीय तथा वर्ण सुदृढ़ीकरण की प्रक्रिया का विभिन्न मतलब विभिन्न दृष्टिकोण से चर्चा कीजिए। इस क्वेश्चन का जो आंसर है आपको दिसंबर 2016 के Question paper में मिल जाएगा, तो वहां से आप इसको देख सकते हो पीछे वीडियो को करके। चौथा क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, प्रारंभिक मध्यकाल के संदर्भ में सामंतवाद संबंधित विचारधाराओं को चर्चा कीजिए। अभी मैंने सामंतवाद पढ़ाया था, ठीक है, तो सामंतवाद की अगर आप बात करोगे तो आपको जून 2016 के Question paper के अंदर में, ठीक है, जून 2016 के Question paper के अंदर में इसका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, अगले Question paper की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में अगर देखें, क्वेश्चन नंबर सिक्स, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में समाज की प्रकृति के आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। किस प्रकार के अठारहवीं शताब्दी के समाज है उसके बारे में अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर सिक्स का, तो इसका जो आंसर है आपको जून 2018 के दो हज़ार सोलह के Question paper के अंदर में मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप इसको देख सकते हो। सातवां क्वेश्चन हैगा, सातवीं से बारहवीं शताब्दी के अंदर में दक्षिण भारत के ग्रामीण समाज की संरचना बताइए। जो ग्रामीण समाज किस प्रकार का था दक्षिण भारत का, इसके बारे में अगर हम जिक्र करें तो जो ग्रामीण समाज का स्वरूप था वो क्षेत्रवार पर आधारित थे। क्षेत्र जो क्षेत्रों में बटे होते थे, क्षेत्रवाद तरीके पे क्षेत्रों में वो बटे होते थे। ठीक है, जातिगत ढांचे पे आधारित आधारित होते थे। कैसे होते थे? जाति के आधार पर, भैया ये ब्राह्मणों का इलाका है, ये राजपूतों का इलाका है। ठीक है, मेरा जो गांव है, ठीक है, मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, जो मेरा गांव है, ठीक है, कई बार घर में कहा जाता है कि राजपूतों का गांव है, because I am Rajput, तो वहाँ पे राजपूतों का गांव मतलब बारह गांव को मिलाकर एक बड़ा गांव बनाया गया, जो सारे के सारे क्या है, राजपूत हैं, राजपूतों का गांव है। काम के आधार पर, जैसे मान लो कोई नाई है तो नाइयों का अलग गांव हो गया, बढ़ई का अलग गांव हो गया, तो काम के आधार पर ये चीज़ों को बांटा गया। भूमि का वितरण, जो भूमि को बांटा गया, भूमि के आधार पर इसका वितरण किया गया, भूमि के आधार पर इसको बांटा गया, डिफाइन किया गया। ठीक है, जो व्यवसायिक आवासीय आधार पर, अगर कोई मान लो आवास जैसे झुग्गी झोपड़ी एक तरफ है तो झुग्गी झोपड़ी के आधार पर बांटा गया, महल एक तरफ है तो महल के आधार पर बांटा गया। तो इनका जो क्या क्षेत्रवार तरीके से इसका विभाजन देखने के लिए मिलता है सातवीं से बारहवीं शताब्दी के अंदर में दक्षिण भारत के ग्रामीण समाज का। क्षेत्रीयवार तरीका समझ में आ गया ना, मतलब क्या जाति के आधार पर, ठीक है, काम के आधार पर, काम मतलब क्या नाई बढ़ई इसके आधार पर हो गया, ठीक है, भूमि के वितरण के आधार पर, भैया ये छोटा इसका जमीन का टुकड़ा है, मेरे पास जमीन का टुकड़ा बड़ा है। आवासीय आधार पर, आवासीय आधार क्या हुआ कि भैया झुग्गी तो एक तरफ, मकान वाले एक तरफ, कच्चे ईंट वाले एक तरफ, पक्के ईंट वाले एक तरफ, तो इस तरीके से ये चीज़ें भी यहाँ पे आ जाती हैं। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। अगर कहीं पे भी कोई डाउट हो ना, कहीं पे भी कुछ भी संशय हो, आपके मन में डाउट हो, बेझिझक होकर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। ठीक है, मैं अपना टाइम इन्वेस्ट करके आपके लिए पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, उम्मीद रहती है थोड़ी सी कि यार आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे, अपने दोस्तों तक पहुंचाओगे, जो भी रिस्पॉन्स है वीडियो पे आप रिस्पॉन्स करोगे, अच्छा बुरा जो भी चीज़ें हैं जहाँ पे मुझे इंप्रूव करने की जरूरत है आप सजेस्ट करोगे कि यहाँ पे आपने इंप्रूव कीजिए। ठीक है, कोई मैं टीचर नहीं हूँ कि मतलब प्रोफेशनल डिग्री लेकर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। नॉर्मल आप ये कह सकते हो कि आप एक ग्रुप स्टडी कर रहे हो एक तरीके से, मैं आपको हेल्प कर रहा हूँ। मैंने आपका syllabus जो है थोड़ा पहले पढ़ लिया है, आप थोड़ा लेट हो ये मान के चलिए, उसके हिसाब से मैं आपको हेल्प कर रहा हूँ एक तरह से। कोई टीचर नहीं हूँ, ठीक है, कि मैंने डिग्री लेकर आपको टीचिंग कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा एक्सपीरियंस है आपके चीज़ों का जो आप पढ़ रहे हो मैं पढ़ चुका हूँ, ठीक है, अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। गलतियाँ कई सारी होती होंगी बीच में पढ़ाते समय, ठीक है, आप वो बताइए कहाँ पे इंप्रूव करने की ज़रूरत है, मैं उसको इंप्रूव करने की कोशिश करूँगा। बट एक सपोर्ट मिलता है, फिर हम आगे बढ़ने में मज़ा आता है और साथ में बढ़ेंगे मज़ा आएगा, दोनों मिलकर करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसके अंदर मैम ये तो मैंने बता दिया आपको कि क्षेत्रवार तरीके से इनका विभाजन होता था। जो ग्रामीण समाज था दक्षिण भारत का, उसमें गांव के अलग अलग प्रकार भी हुआ करते थे। जैसे किसानों के गांव होते थे, ठीक है, ब्राह्मणों के गांव होते थे, ठीक है, जाति वाले गांव होते थे, बहुल जाति वाले गांव होते थे। एक जाति वाले गांव मतलब क्या, एक ही जाति के लोग रहते हो। जैसे मैंने अभी एग्जाम्पल दिया था कि जो मेरा गाँव है वो बारह गाँव को मिलाकर बना हुआ है, ठीक है, इसको बारह गायां बोलते हैं। बारह गायां मतलब क्या, बारह गाँव को मिलाकर एक गाँव, जो राजपूतों का गाँव है। पहले अलग अलग गांव थे, बीच बीच में और भी अलग अलग जाति के लोग रहा करते थे, पर धीरे धीरे वो क्या हुआ, विस्थापित कर दिया गया, उन्हें हटा दिया गया, भगा दिया गया, मान लो उनको दूसरी जगह जगह दे दिया गया कि आप उधर रह लो, उधर वाले बंदों को उधर भेजो, तो मतलब एक जगह कर दिया गया, राजपूत जो जितने थे वो इकट्ठे हो गए, ठीक है, तो ये बारह गायें कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। फॉर एग्जाम्पल तो एक जाति के लोगों का गांव, ठीक है, बहुल जाति जहाँ पे एक से ज़्यादा जाति के लोग रहते हैं तो बहुल जाति के गांव, ठीक है, भाषा के आधार पर कि भैया मैं मैथिली बोलता हूँ, मैथिली वाले एक तरफ, वो संस्कृत बोलते हैं संस्कृत वाले एक तरफ, वो उर्दू बोलते हैं एक तरफ, तो इसके आधार पर भी गाँव का निर्माण हुआ, ग्रामीण समाज का निर्माण देखने के लिए मिलता है, ठीक है। जातीयगत समाज के आधार पर जो सामाजिक संबंध है उसके आधार पर भी उनका निर्माण किया जाता था। प्रधान जाति स्तर, ये मतलब अलग अलग तरह के टॉपिक्स यहाँ पे और भी कवर हो जाते हैं, और भी आप इसको पढ़ोगे डीपली तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, किस हद तक सामाजिक धार्मिक आंदोलन तत्कालीन समाज की संरचना के विरुद्ध संघर्ष थे, उसके बारे में हमें चर्चा करना है। मतलब किस हद तक सामाजिक धार्मिक आंदोलन तत्कालीन सामाजिक संरचना के संघर्ष के विरुद्ध थे। अब देखो इसके बारे में अगर बात करोगे तो उत्तर भारत के अंदर में सामाजिक धार्मिक आंदोलन का आरंभ होता है। उत्तर भारत के अंदर में सामाजिक धार्मिक आंदोलन आरंभ हुआ। सभी जो आंदोलन थे आधार भक्ति के आधार पर, भक्ति पे जोर था सभी आंदोलन का। समस्त सामाजिक धार्मिक आंदोलन का जो उदय था दक्षिण भारत के वैष्णव आंदोलन से माना जाता है कि वैष्णव आंदोलन के बेसिस पे ही इन सभी आंदोलनों का उदय हुआ, ये माना गया, ठीक है, वैष्णव आंदोलन के आधार पर। वैष्णव आंदोलन की अगर आप बात करोगे तो कौन-कौन से जो रहे प्रमुख गुरु के तौर पे देखा जाए तो संत कबीर, जो उत्तर भारत के अंदर में भक्ति विचारधारा के प्रमुख संत थे, उनको संत कबीर को माना गया, ठीक है। संत कबीर के जो गुरु थे वो रामानंद माने जाते हैं, ठीक है। संत कबीर किसके शिष्य थे? रामानंद के शिष्य थे। रामानंद किसके शिष्य थे? तो रामानुज के शिष्य माने जाते हैं। उत्तर भारत के अंदर में एक ईश्वरवादी, मतलब एक ही ईश्वर है, एक ही ईश्वर मान्य है, एक ईश्वरवादी विचारधारा का बहुत ज़्यादा विकास होता है, विस्तार होता है, जिसके अंदर में कमी, कबीर, दादू, नानक, नामदेव, धन्ना, पीपा, ठीक है, रेदा, रेदास आदि जो लोग हैं वो एकेश्वरवादी विचारधारा को प्रचार प्रसार करने में जोर लगाते हैं। इनका जो आंदोलन था वो जनसाधारण को, जन, जो जनसाधारण आम लोग था उनको बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। रीज़न क्या था कि सामाजिक आर्थिक जो दमनकारी नीतियां होती थी उनके विरुद्ध इनका आंदोलन खड़ा होता था, जिसके कारण से उन्होंने जनसाधारण लोगों के मन में अपना घर बनाया, मतलब उनको विस्थापित किया, उनको स्ट्रॉन्ग किया, उनके मन में को मजबूत किया, ठीक है। तो ये यहाँ पे एक प्लस पॉइंट इनके लिए रहता है, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मली देखोगे वैष्णव भक्ति का प्रचार प्रसार बढ़ जाता है बंगाल, ठीक है, बंगाल के अंदर में कबीर, बंगाल, कश्मीर, गुजरात के अंदर में वैष्णव भक्ति का सबसे ज़्यादा प्रचार प्रसार होता है, ठीक है। अगर आप बात करोगे महाराष्ट्र के अंदर में जो वैष्णव भक्ति था, ज्ञानेश्वर के द्वारा वैष्णव भक्ति फैलाया गया, ठीक है। नामदेव, एकनाथ और तुकाराम के द्वारा महाराष्ट्र के अंदर में ज्ञानेश्वर के बाद आते हैं जो वैष्णव भक्ति का प्रचार प्रसार करते हैं। बंगाल के अंदर में जयदेव के द्वारा गीत गोविंदम, गीत गोविंदम गाकर राधा कृष्ण प्रेम की प्रचार प्रसार किया गया, ठीक है। कश्मीर के अंदर में संत लाल डेढ़ जो एक महिला थी चौदहवीं शताब्दी के अंदर में, वो प्रचार प्रसार करने के लिए उतरती हैं। गुजरात के अंदर में नरसिंह मेहता, ठीक है, वो प्रचार प्रसार करने के लिए उतरते हैं और भक्ति भक्ति आंदोलन के अंदर में आते हैं, ठीक है। और आसाम के अंदर में शंकर देव, ये चीज़ें आती हैं जो शंकर देव आते हैं जो प्रचार प्रसार करते हैं भक्ति आंदोलन का। तो किस तरह से धार्मिक आंदोलन सामाजिक संरचना का मतलब विदुर संघर्ष के खड़े हुए ये बताते हैं। देखो कबीर अबीर के जितने भी ये जो थे ना भक्ति जो आए गुरु बने, चाहे आपके कबीर हों चाहे नानक हों, कई सारे थे, वो निम्न वर्गों से बिलोंग करते थे। और भारत के अंदर में जातिगत व्यवस्था इस प्रकार की थी कि उनको घृणा की भावना से देखा जाता था। तो इन्होंने उसी चीज़ को टारगेट किया, ठीक है, उसी चीज़ को टारगेट किया और उसको ही आगे लेकर आए, ठीक है, जिसके कारण से चीज़ें सॉल्व होती चली गई और लोग जो निम्न वर्ग लोग था उन्होंने उसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है। जो उनके समाज के अंदर में कटुता थी, बंटवारा बटा हुआ था, वो वहाँ पे ये आकर सपोर्ट करने लगा। तो यहाँ पे एक बेनिफिट देखा जाता है, ठीक है, समझ में आता है। नोवा क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो उपनिवेशवाद ने किस प्रकार ग्रामीण क्षेत्र का वर्ग संरचना को प्रभावित किया, ठीक है। उपनिवेशवाद ने, अगर उपनिवेशवाद की अगर आप वर्ग संरचनाओं की बात करो कि वर्ग संरचना किस प्रकार का उपनिवेशवाद का, तो यहाँ पे आता है उपनिवेशवाद का जो शासन के दौरान में उनके अधिकारों की कमी हुई, जो अधिकार थे उनकी उसके अंदर कमी देखने के लिए मिलती है। भारतीय हस्तशिल्प का ह्रास होता है, जो मतलब हस्तशिल्प जो हस्त से लिख बने हुए कलाएं थे उसका ह्रास देखने के लिए मिलता है। उपनिवेशिक काल के अंदर में ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में वर्ग संरचना को किस प्रकार से प्रभावित किया उपनिवेशवाद ने, उसकी बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। भारतीय बाजारों का ह्रास होता है, ठीक है, शहरों की ओर पलायन होता है, जो लोग थे वो धीरे धीरे शहर की ओर जाने लगे क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों की वैल्यू खत्म होती चली जा रही थी। कृषि विरोध नीति के कारण से ग्रामीण क्षेत्र खत्म होते चले गए। कृषि कृषकों की बढ़ती दरिद्रता बढ़ दरिद्रता बढ़ने लगी, ठीक है, लगान में वृद्धि हुई, ठीक है, लगान ना अदा करने के कारण से भूमि बेदखल जैसे चीज़ों का सामना करना पड़ा। सूदखोरों और जो सूदखोर थे वो मजबूत बनते चले गए, रसदखोर सूदखोर जो थे वो मजबूत बनते चले गए क्योंकि उनके हाथ में पावर आ गई थी, ठीक है। ऋण का बोझ किसानों के ऊपर बढ़ता चला जा रहा था, ठीक है, और अकाल जैसी स्थिति किसान झेल रहे थे। तो ये सारी चीज़ें क्या देखने के लिए मिलती हैं, ग्रामीण क्षेत्र के अंदर में वर्ग संरचनाओं को प्रभावित करता है, किसके थ्रू, उपनिवेशवाद के टाइम पर ये सारी चीज़ें प्रभावित होती हैं। क्योंकि देखो पहले क्या था, ग्राम एक ना कलात्मक तौर पर, हस्तशिल्प के तौर पर, मतलब वो जो हाथ में होता है ना, जो कला होती है, उसके तौर पर बहुत सशक्त माना जाता था कि वहाँ पर छोटी छोटी चीज़ें मिल जाती हैं। जब उपनिवेशवाद आया तो उन्होंने क्या किया, मशीनी तौर पर चीज़ों को ईजी कर दिया। धीरे धीरे वहाँ पे बाहर से सामान बना के लाने लगे, बेचने लगे, भारतीय बाजारों को ख़त्म कर दिया, भारतीय किसानी व्यवस्था को ख़त्म कर दिया, नए नए तरह के टैक्स लाया उन्होंने, ठीक है, जिसके कारण से क्या हुआ, अगर टैक्स नहीं भरते हो तो आपकी भूमि को भूमि से बेदखल कर दिया जाएगा, तो वो ऋण लेने पर मजबूर हुए, ठीक है, ऋण वाले ने इस तरह से ब्याज लिया, मतलब वो पूरी ना जो वर्ग संरचना था उसको ख़त्म करता चला गया, प्रभावित करता चला गया। तो ये यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आता है। अगले Question paper की ओर बढ़ते हैं। अगला जो Question paper है दोस्तों, जून 2018 का Question paper हैगा, ठीक है। जून 2018 Question paper की अगर हम बात करें तो mhi 06 आपके बुक का नाम ये हुआ, ठीक है। तीन घंटे का Question paper है, सौ नंबर का क्वेश्चन है, टोटल पांच क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, 500 वर्ड के अंदर में आपको क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। पहला क्वेश्चन आता है, छठी शताब्दी के अंदर में समाज में क्या परिवर्तन आए। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अर्थव्यवस्था का विस्तार हुआ, कृषि क्षेत्र का विस्तार हुआ, शहरीकरण की लहर आती है। शहरीकरण जो थी गंगा घाटी के अन्य क्षेत्रों में विस्तार आता है, गंगा घाटी के अन्य क्षेत्रों के अंदर में शहरीकरण बनता है। लोहे का उपयोग कृषि के अंदर में किया जाने लगता है, नई प्रौद्योगिकी तकनीक का उपयोग किया जाता है, जनसंख्या के अंदर में वृद्धि होता है, बस्तियों का निर्माण किया जाता है, नए नए बस्तियों बनती हैं, बस्तियों के आकार का विस्तार होता है, ठीक है। खेत में तकनीक, खेती तकनीक का सुधार होता है, ठीक है। मैदानी इलाकों में चावल की खेती का विस्तार होता है, ठीक है। अत्यधिक जमीन खेती के लिए उपयोग किया जाने लगता है, ठीक है। जंगलों की कटाई की जाती है, ठीक है। शहरीकरण की प्रक्रिया के अंदर में राज्य का गठन होता है, धीरे धीरे राज्य का निर्माण किया जाने लगता है। अंतर्देशीय व्यापार का आरंभ होता है, व्यापार का प्रारंभ किया जाता है, व्यापार के लिए नदी और सड़क मार्ग का उपयोग किया जाता है। इतने सारी चीज़ मैंने इतने सारे पॉइंट्स बताए ना, आप एक एक पॉइंट को थोड़ा स्लो करके वीडियो को दोबारा से सुनिए, एक एक पॉइंट को नोट डाउन कीजिए, आपका क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट। हर पॉइंट को डिफाइन करोगे ना, कम से कम 500 के हज़ार वर्ड में आप आंसर लिख दोगे। क्या क्या है का आंसर? अर्थव्यवस्था का विस्तार, कृषि क्षेत्र का विस्तार, शहरीकरण की लहर आती है, शहरीकरण गंगा घाटी और उसके क्षेत्र के किनारे में विस्तार होता है, नए शहरों का उदय होता है, ठीक है, जो जो इलाके थे, जो आवासीय स्थल था उसका विस्तार होता है, क्षेत्र का विस्तार होता है, लोहे तकनीक का उपयोग होता है, नए प्रौद्योगिकी तकनीक का उपयोग होता है, जनसंख्या में वृद्धि होती है, ठीक है, बस्तियों की संख्या में विस्तार होता है, उनके आकार में विस्तार होता है, खेती तकनीक में सुधार होता है, मैदानी इलाकों के अंदर में चावल की खेती का विस्तार होता है, जंगलों की कटाई होती है, चावल की जो खेती करने के लिए जमीन होता है उसका विस्तार होता है, उसका विकास होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो, व्यापार होता है, किस तरह से चीज़ें चल रही हैं, वो सारा कुछ यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। दूसरा जो क्वेश्चन है, जाति के संदर्भ में विवाह के रूप में व्याख्या कीजिए। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो नॉर्मली प्रारंभिक प्राचीन काल के अंदर में देखोगे तो आठ तरह के विवाहों की मान्यता दी जाती है, ठीक है। आठ तरह के विवाह, टोटल आठ तरह के विवाह कौन कौन से होते थे? तो ब्रह्म विवाह, देव विवाह, आर्य विवाह, प्रजापति विवाह, गंधर्व विवाह, असुर विवाह, राक्षस विवाह, पिशाच विवाह, ऐसा करके आठ विवाह माने जाते थे।
देव विवाह क्या होता है? जब दोनों पक्ष की सहमति से, जो दब दो, दोनों पक्ष की सहमति से होता है तो उसे ब्रह्म विवाह कहते हैं, पहला विवाह, ठीक है। जब दोनों पक्ष सहमति हो, लड़का लड़की दोनों राजी, क्या करेगा काजी, जब ये वाला बातचीत हो ना, तब दोनों पक्ष अगर सहमत हो, माँ बाप लड़का लड़की सारे, तो उसको हम ब्रह्म विवाह कहते हैं और सबसे प्रथम स्थान और सबसे पवित्र माना जाता है। देव विवाह क्या होता है कि जैसे लड़की के पिता को पता चला कि मेरी कन्या, जैसे मान लो शंकर जी की शादी हुई, ठीक है, तो शंकर जी पार्वती, क्या शंकर जी ने जाके डायरेक्ट थोड़ा ना कि भाई बात शादी करना है, ये ऐसा ऐसा कुछ था नहीं, ठीक है। नारद जी आए, जो भी स्टोरी हो, मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल के लिए, बुरा मत मानना अगर किसी को बुरा लगता है तो सॉरी। पार्वती जी के मन में डाल दिया गया कि भैया आपको शंकर जी का पत्नी बनना है, ठीक है, तो वो उसके लिए करने लगी। मतलब देव विवाह के अंदर में पहले से ही ये बता देना कि आप मतलब धार्मिक कार्य के उद्देश्य के लिए, किसी कार्य के उद्देश्य के लिए आपका इससे विवाह हो रहा है, आपकी कन्या की इच्छा मान्य मानी जाती है, मतलब इच्छा नहीं है तो नहीं होगा, ठीक है, किसी कार्य के उद्देश्य के लिए उससे विवाह करना, ठीक है, वो देव विवाह माना जाता है। जैसे शंकर जी से पार्वती ने विवाह किया तो रीजन था कि भाई असुरों का विनाश करना है, ठीक है, तो ये देव विवाह के अंदर में आता है, ठीक है। आर्ष विवाह तीसरा विवाह के तौर पे देखा जाता है, जिसके अंदर में क्या होता है कि हमने मूल्य, मतलब हमने क्या किया दहेज के थ्रू, मतलब जो आर्ष विवाह होता है ना कन्या की, मतलब आर्ष विवाह क्या होता है कि मूल्य देकर हमने विवाह किया, दहेज देकर हमने विवाह किया, भैया हमने दहेज दिया लड़के को लड़की को, उसके थ्रू विवाह किया, उसको आर्ष विवाह कहते हैं। प्रजापति विवाह क्या होता है, कन्या के इच्छा के बिना, कन्या का इच्छा नहीं थी, मर्जी नहीं थी, फिर भी हमने विवाह कर लिया, उसे हम प्रजापति विवाह कहते हैं। गंधर्व विवाह क्या होता है, प्रेम विवाह, जो आजकल लव मैरिज है ना, उसको गंधर्व विवाह कहा जाता है। असुर विवाह क्या होता है, तो असुर विवाह मतलब क्या होता है, कन्या को खरीद कर, हमने गए बाजार में मार्केट में से लड़की खरीद के लाए, विवाह कर लिए, तो उसको असुर विवाह कहा जाता है। राक्षस विवाह क्या होता है, जब कन्या की सहमति के बिना, सहमत नहीं थी, राजी नहीं थी और करने के लिए फिर भी कर लिया, उसको असुर विवाह कहा जाता है। पिशाच विवाह क्या होता है, जहां पर जोर जबरदस्ती करके उसको कोई नशा का ड्रग्स व्रग्स पिलाकर खिलाकर उसके थ्रू शादी किया गया, उसको हम असुर विवाह कहते हैं, पिशाच विवाह कहते हैं, सॉरी पिशाच विवाह कहा जाता है। तो ये आठ प्रकार के विवाह होते थे। और जाति के संदर्भ में अगर बात करोगे तो अलग-अलग जाति के आधार पर इनकी शादी की होती थी। जैसे विवाह के संस्कार क्या होते थे, तो नॉर्मली मैं थोड़ा सा चीज़ें बता रहा हूँ आपको जो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जाति के संस-, विवाह संस्कार क्या होते थे, अग्नि के फेरे लगाना, ठीक है, अग्नि के, अग्नि में आहुति देना, अन्न की आहुति देना, अन्न को हम साक्षी मानकर आहुति देते थे, ठीक है, और मंत्रों का उच्चारण करना और वर वधु के वचन लेना, ये क्या होते थे, विवाह के संस्कार माने जाते थे। विवाह संबंधित सावधानियां भी बरती जाती थी, जिसके अंदर में अच्छे वर का चयन हो, इसके बारे में डिस्कस किया जाता था। विवाह से पूर्व गन का मेल कराना, गनों का मेल कराना, गन क्या होता है, ठीक है, तीन तरह के गन, गन बंदूक वाले गन की बात नहीं कर रही, यहाँ पे गन्ना मन्ना बैठाया जाता है, ठीक है। जब शादी होने से पहले क्या होता है कि पंडित जी के पास जाते हैं, अपनी कुंडली लेकर अपना जन्म तिथि बताते हैं, सब कुछ बताते हैं, नाम वाम बताते हैं, उसके आधार पर गण बैठाया जाता है। तीन तरह के गण होते हैं, कौन कौन से गण होते हैं, देवगण, नरगण और राक्षसगण। देवगण मतलब देवता, नरगण मतलब मानव और राक्षसगण मतलब दैत्य, ठीक है।
माना जाता है कि अगर देव और नरगण है तो वो मतलब जोड़ी जो है उत्तम जोड़ी है, सबसे शानदार जोड़ी, देव और इंसान आराम से रह सकते हैं। देव और राक्षस है तो वो बीच का मिडिल वाला माना जाता है कि चलो यार राक्षस सब ज़्यादा देवों से फालतू नहीं बोलेंगे, वो ठीक है। पर अगर मानव है और नर मतलब और देव है, मानव और देव है, ठीक है, तो वो क्या होता है कि भाई उन दोनों की बनेगी नहीं, क्योंकि आपस में शत्रुता है। राक्षस क्या करेगा, मानव को मार के खा जाएगा। तो इस तरह से गन गन्ना गन को बैठाया जाता है, ठीक है, गन्ना मन्ना बैठाया जाता है, जिसके बाद विवाह किया जाता है। इसका रीज़न क्या होता है कि दोनों के आपसी तालमेल कैसे होंगे, लड़की या लड़के के तालमेल कैसे होंगे, इसके बारे में जानने के लिए ये किया जाता है, ठीक है। ये हिंदू संस्कृति है, यहाँ पे ये चीज़ें रहती हैं। आप अपने घर में पूछोगे, जिनके घर में भी शादी किसी की होने वाली है या फिर चीज़ें, वो बता पाएंगे आपको डिटेल के इसके अंदर में चर्चा। अगर आपके पास घर में कोई पंडित जी हैं वो आपको इसके बारे में डिटेल में बता पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से जाति आधारित अलग अलग जाति के अंदर में अलग अलग तरह से चीज़ें होती थी, वो यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो। मैंने बेसिक चीज़ें आपको यहाँ पे डिफाइन कर दी हैं। तीसरा क्वेश्चन आ जाता है, प्रारंभिक मध्यकालीन भारत के अंदर में धर्म का रूप निर्धारण करने के लिए राजनीतिक भूमिका पर टिप्पणी कीजिए। देखो ये पूरा जो छठी शताब्दी का टाइम पीरियड की बात करते हैं, ये जो इस क्वेश्चन के अंदर में टाइम पीरियड है छठी शताब्दी का टाइम पीरियड है, जहाँ पे बौद्ध धर्म का उदय होता है, जैन धर्म का उदय होता है, इस्लाम धर्म का उदय होता है, वैष्णव और शैव धर्म का उदय होता है, ठीक है। और साथ साथ में रूढ़िवादी विरोधी, जो रूढ़िवादी विचारधारा था उनका भी उदय होता है, ठीक है। इनको आपको डिफाइन करना है कि किस तरह से इनका उदय हुआ। रीजन क्या होता है, पहले से ही हिंदू धर्म चलता आ रहा था, फिर भी भारत के अंदर में बौद्ध धर्म आता है, फिर भी भारत के अंदर में जैन धर्म आता है। रीजन क्या था? तो कहीं ना कहीं जो लोग थे वो असंतुष्ट थे, लोगों के मन में वो हिंदू धर्म के प्रति उस तरह की भावना नहीं रही, या हिंदू धर्म के अंदर में उस तरह की कमियां रही जिसके कारण से ये धर्म आए, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको डिफाइन करना है कि क्या था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करूं, मध्यकाल में जनजातीय कृषक बनने की प्रक्रिया को समझाइए, किस प्रकार से जनजातीय कृषक बने उसके बारे में आपको बताना है। तो मध्यकाल में जो जनजाति थे मुख्य खाना बदोश जनजाति हुआ करती थी। कृषक किस तरह से बने, पहले खाना बदोश थे। खाना बदोश क्या होते थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे, एक जगह से दूसरी जगह गए ट्रेवल करके वो खाना बदोश की जिंदगी व्यतीत करते थे, साथ में वो जानवर भी रखते थे। तो खाना बदोश पशुपालक के जीवन व्यतीत करने लगे। धीरे धीरे क्या हुआ, वो एक जगह स्थिर होकर कुछ समय रहने लगे, ठीक है। तो धीरे धीरे रहते रहते उन्होंने कृषक के तौर पर खेती बाड़ी करने लगे और फिर वो कृषक की ज़िंदगी में आ गए। तो वो आपको डिफाइन करना है कि किस तरह से चीज़ें रहीं, ठीक है। यहाँ पे जो आपका अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है ये मध्यकाल में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार से रही, ये वाला क्वेश्चन आपको पीछे में करवा चुका हूँ, ठीक है, वो आप बता दोगे छठे क्वेश्चन के अंदर में। सातवां जो क्वेश्चन है यहाँ पे सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में दक्कन सूफी सामाजिक संस्था, ये भी आपको पीछे में करवा चुका हूँ। जाति औपनिवेशिक खोज क्या था, ये भी आपको करवा चुका हूँ, ठीक है। जन लोकप्रिय आंदोलन, ये भी आपको करवा चुका हूँ। अब देखो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में हम अभी तक इतना ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बोला था पाँच साल के Question paper करवाऊंगा, ठीक है। तो हमने 2018 तक के Question paper तो हमने क्लियर किया, ऑलमोस्ट दो से तीन साल का Question paper क्लियर किया, ठीक है। दो हज़ार अठारह उन्नीस तक का हमने क्लियर कर लिया। बाकी जो चीज़ें हैं आगे Question paper अगर देखोगे आप तो सभी Question paper के अंदर में जो क्वेश्चन है वो ऑलमोस्ट सेम रिपीट होते हुए मिलेंगे आपको, ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट होते हुए मिलेंगे। देखो जैसे वर्ण विकास किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन करवा चुका हूँ। द्वितीय नागरिक, ये पहला ही क्वेश्चन था हमारा। मध्यकालीन के अंदर में धर्म की जो भूमिका थी, समाज के अंदर में धार्मिक भूमिका किस प्रकार की थी, ये सारे क्वेश्चंस क्या रिपीट होते हुए मिलेंगे। तो अगर आप Question paper को स्टडी करते हो तो तीन चार साल के Question paper जैसे स्टडी करोगे ना, उसके बाद सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट रिपीट होते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो ये आपका वीडियो था, कैसा लगा आपको वीडियो, कितना यूजफुल है आपके लिए वीडियो, कमेंट करके बताएं। क्या आपने वीडियो पूरा देखा? अगर देखा तो हाँ, ठीक है, थम्स अप करें, ठीक है। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल है तो आपको क्या करना है, तो The e nub चैनल को सब्सक्राइब करना है। आप चाहो तो Join कर सकते हो उनतीस रुपये का पेमेंट करके The e nub चैनल को, ठीक है। अगर हम चाहो तो थैंक्स पे भी कर सकते हो हमें, ठीक है, हम जिससे और भी आपके लिए हेल्पफुल कर सके। और भी वीडियोस चाहिए तो वो कमेंट करके बता सकते हो कि ये वीडियो चाहिए, इस टॉपिक पर चाहिए, हम उसके ऊपर वर्क करेंगे, आपके लिए वीडियो लेकर आएंगे। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. And आपके Exam के लिए सभी बच्चों को ऑल द बेस्ट। कोई वीडियो चाहिए कमेंट करके बताएं। Bye bye, take care, all the best.